नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं virad dubey और एक बार फिर से चलिए करते हैं शुरुआत आधुनिक भारत के इतिहास की, जिसमें हम सहायता ले रहे हैं spectrum बुक की आधुनिक भारत के इतिहास के लिए। इसके अलावा, इस किताब के अलावा एनसीईआरटी और जो दूसरी जो मान्यता प्राप्त जो किताबें हैं जिनको हम रेफर कर सकते हैं UPSC एग्जाम्स के लिए, उन सबसे तमाम सारी डिटेल को लेते हुए हम आपके समक्ष प्रस्तुतिकरण दे रहे हैं। और इससे पहले कि आज के सेशन में आगे बढ़ें, सबसे पहले मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि पिछले जो भी सेशंस हुए उसमें आप सभी लोगों का बहुत ही भरपूर सहयोग और प्रेम प्राप्त हुआ है। और इसी प्रकार से आज के सेशन और आगामी सेशंस में भी आपका सहयोग और प्रेम प्राप्त होता रहे, इसके लिए हम आशान्वित हैं। साथ ही साथ हम आपको ये भी बता देना चाहते हैं कि इसके पहले पांच सेशंस हो चुके हैं। जो भी विद्यार्थी अभ्यर्थी पहली बार आज इस सेशन में जुड़ रहे हैं उनको मैं बता दूं कि आप StudyIQ IAS Hindi YouTube channel पे जाकर के प्लेलिस्ट में आप हिस्ट्री का, आधुनिक भारत का इतिहास का प्लेलिस्ट ओपन करेंगे तो पिछले पांचों सेशंस आपको उसमें मिल जाएंगे। इसके अलावा जो बाकी सेशंस हैं वो कंटिन्यू आपके समक्ष चल ही रहे हैं। बीच में थोड़ा सा पॉलिटी को लेकर के कई सारे बच्चे परेशान हैं, पर क्योंकि अभी सर की तबीयत ठीक नहीं है, अस्वस्थ अस्वस्थ हैं वो, और जैसे ही स्वस्थ होंगे वो आपके समक्ष उपस्थित होंगे। निश्चिंत रहिए, StudyIQ IAS हिंदी जो भी program आपके लिए शुरू कर रहा है उसे उसे पूरा करके ही खत्म करेगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, ठीक है। तो चलिए lecture की शुरुआत करेंगे। और lecture की शुरुआत में आप सब लोगों को मालूम है कि ये जो आधुनिक भारत का इतिहास जो कि spectrum की सहायता से हम ले रहे हैं, इसमें दस यूनिट है। पहली यूनिट खत्म कर चुके हैं, दूसरी यूनिट के लगभग आधे हिस्से से को हम पार करेंगे आज। इसमें यूरोपियों के आगमन की हम बात पढ़ रहे हैं और यूरोपियों के आगमन में कई सारे जो दूसरे यूरोपीय हैं उनके आगमन को हम पढ़ चुके हैं। जैसे सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो हमने पुर्तगालियों के बारे में पढ़ा था, ठीक है, पुर्तगालियों का जो आगमन है वो हम पढ़ चुके हैं। इसके बाद आप सब लोगों को मालूम है कि जो दूसरे भी पुर्तगाली यात्री आए थे उनके ऊपर भी हमने चर्चा करी, जिनमें हमने डचों का नाम रखा आपके समक्ष, जिसमें हमने पिछली ही क्लास में आपको अंग्रेजों के बारे में बताया था, ठीक है, और अंग्रेज जिनको कह सकते हैं आप अंग्रेज, तो इनके बारे में बताया था। और आज जो है हम दो दूसरे यात्री हैं जिसमें से एक नाम आपका आएगा चौथे नंबर पे, डेनिश जो यात्री थे उनके बारे में चर्चा करेंगे, और अंततः जो है हम फ्रांसीसियों के बारे में चर्चा कर रहे होंगे, फ्रांसीसी। अब भारत में सबसे ज़्यादा जिन यूरोपीय यात्रियों की है इंपॉर्टेंस, उसमें सर्वाधिक इंपॉर्टेंस जो है वो ब्रिटिशर्स की है, क्योंकि पुर्तगाली सबसे पहले आए थे तो थोड़ी इंपॉर्टेंस इनकी भी बनती है। और क्योंकि अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य कई सारे युद्ध हुए जिनमें अंततः ब्रिटिशर्स जीते, इसलिए फ्रांसीसीज और ब्रिटिशर्स की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। तो आज के सेशन में हम फ्रांसीसियों के ऊपर चर्चा करेंगे।
और अंग्रेजियों का स्थापित स्वरा जो कंपनी का जो राज्य है वो स्थापित होने के पीछे फ्रांसीसी और ब्रिटिशर्स के किस प्रकार के युद्ध हुए और उसमें कैसे अंग्रेजों को विजय प्राप्त हुई है इत्यादि विषयों पर हमारी रहेगी आज चर्चा। ठीक है, तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं बगैर देर किए हुए। और सबसे पहले जैसा कि आपको मालूम है ये इकाई दो है और इसी इकाई दो में हम इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे जिसमें अध्याय तीन जो है वो इसको रिप्रेजेंट करता है। तो हम अध्याय तीन में हैं और अध्याय तीन के भी कई खंड हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, आज हम पढ़ने जा रहे हैं भारत में यूरोपियों के आगमन में विशेषतः पहले हम डेनिश जो हैं, डेनमार्क के जो लोग हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, भारत में अगर हम अंग्रेजों के बाद बात करें तो कौन से यूरोपीय आए, तो वो यूरोपीय व्यापारी डेनिश कहलाए। और ये कहाँ से आए थे? डेनमार्क से आए थे। तो डेनमार्क नॉर्वे के आसपास की जो जगह है, डेनमार्क और नॉर्वे के संयुक्त राजा हुआ करते थे, उनकी सहायता से कुछ व्यापारी जो हैं वो भारत की ओर या ईस्ट की ओर व्यापार करने के लिए आते हैं। भारत में इन्हें डेनिश इंडिया या डेनिश उपनिवेश के नाम से जाना जाता है, डेनिश इंडियन उप, जो उपनिवेश हैं उनके नाम से जाना जाता है। और इन डेनिश उपनिवेशों ने मुख्य तौर पर अगर देखा जाए तो भारत में साउथ में, तमिलनाडु में ट्रैंकोबार जो जगह है वहां पर, और बंगाल में सेना सेरामपुर या उसको श्रीरामपुर या श्रीरामपुर, ऐसे तमाम सारे नामों से जाना जाता है वहां पर। और जो कह सकते हैं दक्षिणी पूर्वी जो द्वीप समूह है उसमें निकोबार द्वीप समूह पर उन्होंने खास तौर से अपने औपनिवेशिक कोठियां जो थी वो स्टैब्लिश करी थी। तो अभी सबसे पहले हम यही जानेंगे कि डेनिश जो उपनिवेशिक कोठियां हैं वो कहाँ कहाँ पर हैं। अगर आप देख सकते हैं इनके उपनिवेशों को तो हम तीन जगहों पर देख रहे हैं, एक ट्रोंक्यूबार, दूसरा सेरामपुर और तीसरा निकोबार द्वीप समूह के पास। और जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि कुछ भी इस तरीके की नई चीज़ें होती हैं तो मैं उसे मैप पे ज़रूर लोकेट करता हूं आपके लिए, जिससे कि आप उन चीज़ों को देख करके याद कर सकें अच्छी तरह से। तो आ, आगे बढ़ करके सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, जरा देखिए यहाँ पर, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर रहा हूं जिससे कि आप समझ सकें चीज़ों को। देखिए यहाँ पर ये आपका नॉर्वे वाला पार्ट है और ये आप देख सकते हैं डेनमार्क है, छोटा सा ये डेनमार्क लिखा है। तो डेनिश लोग यहीं से आए, ठीक है, डेनिश जो डेनमार्क के लोग हैं वो यहीं से आ रहे हैं। ये ऊपर नॉर्वे है, ये वाला जो जोन है ये अब भारत में ऐसे यहाँ से घूम करके, इस तरह से घूम करके ऐसे यहाँ भारत में व्यापार करने आएगा। तो अब आपको समझ में आ गया कि ये जो डेनिश लोग हैं ये यहाँ पर व्यापार करने के लिए आ रहे हैं। ब्रिटिशर्स के बाद ब्रिटिश आइलैंड आपको यहाँ पर दिखा था और ये ब्रिटिश आइलैंड के बारे में हम कल चर्चा कर चुके हैं। ये लोग यहाँ पर भारत में व्यापार करने के लिए आ चुके हैं, तो यहाँ पर हैं ये।
इससे पहले डच भी हैं, पुर्तगीज भी हैं, ये भी मैंने आपको बताया, ठीक है। डचेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखे भारत में, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत उनका योगदान जो था वो मैंने आपके समक्ष डिस्कस किया हुआ था, ठीक है। चलिए अब जरा देखिए, ये तो यहाँ वाला मैप आपको दिख गया। इसके अलावा आपको यहाँ पर देख दिखा देता हूँ कि भारत में इनकी बस्तियां जो थीं वो कहाँ कहाँ पर थीं। अगर आप उनको देख पा रहे हो तो एक जगह आपको यहाँ पर साउथ में आप देख सकते हैं, इस जगह पर ये ट्रंक्यूबार है, ये तमिलनाडु का हिस्सा है, ठीक है, तमिलनाडु। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सेरामपुर, ये पश्चिम बंगाल है, उसका हिस्सा है, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पर छोटे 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 आइलैंड है तमाम सारे। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, ऊपर की ओर अंडमान है, अंडमान है, लेकिन हम नीचे की ओर की बात कर रहे हैं, जो नीचे का जो निकोबार द्वीप समूह है उस निकोबार द्वीप समूह पे इनका कब्जा रहा। और अगर हम उस आइलैंड को जहां से ये आए हैं उसको थोड़ा आ, बड़े वी में देखें तो ये देखिए यहाँ पर ये यूनाइटेड किंगडम है, ये नॉर्वे का इलाका है और ये डेनिश है, डेनमार्क है, इसकी राजधानी कोपेनहेगन है, ठीक है। तो अभी हमने आपको यहाँ पर दिखाया था डेनमार्क, ये आप देख सकते हैं ये छोटा सा जो डेनमार्क है जो इसके ऊपर ठीक नॉर्वे है, ठीक। तो यही डेनमार्क हमने आपको यहाँ पर दिखाया, ये है डेनमार्क। तो आई होप कि मैप के माध्यम से लोकेशन जो है आपको क्लियर हो गई होगी। मैं फिर दोहरा देता हूं कि जब आप इतिहास पढ़ रहे हो तब भी आप अपने पास विश्व का नक्शा और भारत का नक्शा जो खाली जो होता है उसको रखिए, और उसमें जो भी नई जगहें मैं आपको दिखाता रहता हूं और कभी-कभी नहीं भी दिखाते हैं, बोलते समय भूल जाते हैं, तो आप उनको खुद भी रिलोकेट कर सकते हैं। भाई मैं तो आपकी सहायता कर रहा हूं पढ़ने में, रास्ता दिखा रहा हूं, आखिरकार उस मार्ग पे चलना आप ही को है, ठीक है। शिक्षक का कार्य है पथ प्रदर्शक होना या पथ का प्रदर्शन करना, तो मैं आपके लिए पथ प्रदर्शन कर रहा हूं, लेकिन इस पथ पर चलने का कार्य, सही तरीके से चलने का कार्य आपका है, और सही तरीके से चलने के लिए जो मैं बोल रहा हूं उसे आप पूरा करते रहिए। ये तरीका है पढ़ने का। अगर आप इसे सिर्फ याद करेंगे कि भाई डेनिश जो थे उनका तमिलनाडु में, ट्रंकोबार में और पश्चिम बंगाल में और अंडमान निकोबार में उनका ये था, तो उतना अच्छी तरीके से हो सकता है याद न रहे, कुछ दिन बाद आप भूल जाएं। लेकिन जब आप देखेंगे कि इनकी कोठियां यहाँ थी, तो जैसे ही डेनिश की हम बात करेंगे तो आपको ये मैप याद आएगा, फिर वो लोकेशंस याद आएंगी जहां मैंने आपको बताई हैं चीज़ें, तो आप आसानी से याद कर पाओगे, ठीक है। तो चलिए वापस आते हैं। अब डेनिश जो है, क्योंकि सारे लोग भारत की तरफ आ रहे थे या ईस्ट की तरफ आ रहे थे, तो उन्हीं परिस्थितियों में ये डेनमार्क के जो लोग हैं ये भी जो है पूर्व से के साथ व्यापार करना चाहते थे। और कोई खास नई वजह नहीं है, कोई ऐसी वजह नहीं है कि आ, जैसे आपने पुर्तगीज को देखा, जैसे आपने ब्रिटिशर्स को देखा, जैसे डचेस को देखा, वैसे ये भी भारत में या भारत सहित जो दूसरे पूर्वी प्रदेश हैं वहां पर ये व्यापार करना चाहते थे। तो इनमें से एक डेनिश यात्री का नाम आता है जिसका नाम है मार्सेलिस डी बोशेवर।
मार्सेलस डी बोशेवर वो है जिसने अपने देश और अपने राजा और लोगों के बारे में ये बात रखने का प्रयास किया कि हमें भी दूसरे पश्चिमी प्रदेशों या यूरोपीय प्रदेशों की तरह भारत में व्यापार करने के लिए जाना चाहिए। ठीक है, तो ये बात यहां पर कहने वाला ये मार्सेलिस डी बैशोवर है। और मार्सेलिस डी बैशोवर जो है ये प्रेरित करता है लोगों को कि आप जाइए वहां पर, और इसी की प्रेरणा से आगे चल करके जो जो दूसरे यात्री हैं वो भारत की ओर आने की बात करते हैं। तो एक तो ये उस तरीके का प्रेरक है, साथ ही साथ उसने ये बताया कि जो कंपनी भारत से व्यापार करने जाए शुरुआती तौर पर उसे मोनोपोली होना चाहिए, यानी कि उसको व्यापारिक एकाधिकार दिया जाना चाहिए। तो साथ ही साथ उन्हें सैन्य सहायता भी दी जानी चाहिए। तो मार्सेलिस जो है वो अपने राजा से क्या डिमांड कर रहा है कि एक तो पूर्व के साथ व्यापार हो, पूर्व के साथ जो है वो क्या हो, व्यापार किया जाए। एक तो बात ये बोल बोला जा रहा है। दूसरी बात यहां पर बोली जा रही है, ठीक है, दूसरी बात यहां पर बोली जा रही है कि जो भी कंपनी यहां से व्यापार करने के लिए जाए उसे व्यापारिक व्यापारिक एकाधिकार दिए जाएं, एकाधिकार। और तीसरी बात जो है वो ये है कि इस कंपनी को अपने व्यापार को सुरक्षा देने के लिए सैन्य सहायता भी दी जानी चाहिए, सैन्य सहायता दी जाए। ऐसी तमाम सारी डिमांड जो हैं वो रख करके इस मार्सेलस डी बैशोवर ने ये बात सामने रखी कि ऐसा हो। और वहां के जो राजा थे, जो डेनमार्क नॉर्वे के उस समय के राजा थे जिनका नाम था क्रिश्चियन फोर्थ, ठीक है, उस समय राजा जो है वो कौन है, क्रिश्चियन फिफ्थ फोर्थ हैं, यानी कि क्रिश्चियन चतुर्थ जो है वो वहां के राजा हैं। और उन्होंने इस तरीके की डिमांड को स्वीकार किया और इसी स्वीकृति के कारण सन 1616 में 1616 में डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो भारत के लिए व्यापार करने के लिए आती है और उसे 12 साल का यानी 12 इयर्स का एक चार्टर पास करके एक चार्टर पास करके 12 साल का उसको व्यापारिक एकाधिकार दिया जाता है। तो ये अब आपको समझ में आ गया होगा कि इसको व्यापारिक एकाधिकार जो है वो शुरुआत में डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो कैसे स्टैब्लिश हो रही है और उसका उसका डेनमार्क में किस तरीके से उसका सुदृढ़ीकरण करने के पीछे की जो प्लेटफॉर्म है वो तैयार किया गया है। आई होप कि आपको ये पॉइंट अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी जब भारत आती है तो दो प्रकार की डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी है जो भारत आ रही है, ठीक है, और वो दो प्रकार की डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी कौन कौन सी हैं जो भारत आ रही हैं उनके ऊपर अगर हम चर्चा करें, दो डेनिश कंपनियां जो भारत आ रही हैं अगर हम उनकी चर्चा करें तो सबसे पहले जो ईस्ट जो डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आ रही है वो तकरीबन 1650 तक भारत में स्थिर रहती है या अपना जो कार्यकाल है वो चला पाती है। उसे हम डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से जान रहे हैं। यानी कि पहली कंपनी जो आ रही है उसको हम लोग किस नाम से जान रहे हैं, डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी। और ये सन 1616 से लेकर के 1650 तक भारत में अपने आप को स्टैब्लिश कर पाती है, ठीक है।
तो ये कंपनी जो है जब व्यापार कर रही है तो इसने एक खास काम किया है, और वो खास काम ये है कि इन्होंने चाय की तस्करी करना शुरू की। चाय की तस्करी। अब इन्होंने चाय की तस्करी शुरू करना करना शुरू करी तो जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है आ, वो भी भारत से चाय का व्यापार करती थी, ब्रिटेन में ला करके, लंदन में ला करके उसे बेचती थी। लेकिन इन लोगों ने उसी चाय को ब्रिटेन में, लंदन में ही ला करके बेचा, लेकिन वो मतलब पायरेसी करके या तस्करी करके वो उस चीज़ को लेकर के आते थे। तो इनका जो व्यापारिक कह सकते हैं कि जो जो आधार है वो बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं रहा, इस वजह से इस कंपनी का बहुत ज़्यादा दिन तक अस्तित्व भी नहीं रहा। 1650 के बाद ये कंपनी लगभग डूब सी गई, इसका अस्तित्व लगभग खराब सा हो गया, खत्म सा हो गया। उसके बाद में दूसरी कंपनी, तो एक तो ये हो गई डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी, दूसरी ये जो सेकंड कंपनी है वो भारत में व्यापार के लिए आती है, और ये कंपनी भारत में इसका भी जो है एक तरीके से अस्तित्व का बनना बिगड़ना जो है वो होता रहा। जैसे अगर देखेंगे तो शुरुआत में 1670 में इस कंपनी को स्टैब्लिश किया गया, उसके बाद सत्रह सौ उनतीस में इसे रीस्टैब्लिश किया गया, और थर्ड टाइम उसे रीस्टैब्लिश किया गया 1730 में, और ये दूसरी कंपनी जो थी उसका नाम था एशियाटिक कंपनी। ये एशियाटिक कंपनी कुछ समय तक जो है वो नॉर्वेरियन कंपनी के साथ मिल करके, कुछ दूसरी कंपनीज के साथ मिल करके यहाँ पर व्यापारिक एकाधिकार को बनाए रखे, और इन्होंने लगभग लगभग जो है 40 वर्षों तक या 1732 तक आप देख सकते हैं, 1732 में इनको एक बार फिर से अधिकार मिल गया कि आके आप चल करके 40 वर्षों का एक अधिकार प्राप्त करेंगे। मतलब ये हुआ, सिंपली इसको कंक्लूड किया जाए तो कुछ इस तरीके से कर सकते हैं। जो पहली कंपनी आई जिसको आप डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी कह रहे हैं, वो 1650 तक अपने आप को कैसे भी करके व्यापार में शामिल करती है, और व्यापार करते हुए उसका जो 1650 में अस्तित्व है वो लगभग समाप्त हो गया। उसके बाद कुछ समय तक जो पुर्तगीज, जो डेनिश जो इन्वॉल्वमेंट है व्यापार में, वो इन्वॉल्वमेंट जो है वो लगभग लगभग स्थिर सा पड़ जाता है या शिथिल हो जाता है। वो फिर से एक्टिव होता है 1670 में। 1670 में भी कोई खास प्रभाव नहीं होता, इसलिए 1729 में फिर ये थोड़े दिन बाद ये फिर बंद हो जाती है, तो 1729 में फिर शुरू होती है, और 1729 में भी इसको दोबारा से 1730 में इसको रिफॉर्म किया जाता है, और रिफॉर्म करके 1730 में माना जाता है कि ठीक तरीके से चली। तो ये जो सेकंड कंपनी है, ये पहली वाली जो थी ईस्ट इंडिया कंपनी थी, डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी, दूसरी वाली जो थी इसे एशियाटिक कंपनी का नाम दिया गया, इसे एशियाटिक कंपनी का नाम दिया गया। तो ये एशियाटिक कंपनी भी शुरुआत में काफी समय ले रही है अपने आप को एस्टैब्लिश होने में। आप देख सकते हैं कि तीन कालखंडों में इसको समय लेना पड़ा अपने आप को एस्टैब्लिश होने में या री एस्टैब्लिश होने में, ठीक है।
फाइनली अगर आप देखेंगे तो 1732 में 1732 में चौथी बार इस कंपनी को फिर से व्यापारिक एकाधिकार मिले और इस बार 40 वर्षों के लिए ये व्यापारिक एकाधिकार इसको प्राप्त हो गए। तो इसी सब चीज को यहां पर लिखने का प्रयास किया गया है कि 1732 में 40 वर्षों का इसको एकाधिकार मिल गया, लेकिन ये एकाधिकार 1772 में जाकर के ये व्यापारिक एकाधिकार भी क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। तो कंपनी जो है अब क्या कर रही है यहां पर, जब इसका व्यापारिक एकाधिकार समाप्त हो गया तो इस दौरान कंपनी ने जो पश्चिम बंगाल में सेरामपुर जो जगह थी जहां पर उन्होंने अपनी कोठी स्टैब्लिश करी थी, वहां पर 1799 में, 1799 में, ये ईयर थोड़ा सा आप चाहें तो याद रख सकते हैं, 1799 में इसी श्रीरामपुर में डेनिश मिशनरियों का आगमन शुरू हो जाता है। डेनिश मिशनरीज जो हैं, मिशनरीज, इनका आगमन शुरू हो जाता है और इनके आगमन से सेरामपुर में एक प्रेस का एस्टेब्लिशमेंट होता है, जिस प्रेस के माध्यम से तमाम सारी जो जो क्रिश्चियन बुक्स हैं या फिर जो धार्मिक किताबें हैं उनकी छपाई जो है वो शुरू होती है। 1801 से लेकर के 1832 के बीच अगर हम देखें तो इस प्रेस के माध्यम से तकरीबन दो लाख बारह हजार किताबें, दो लाख बारह हजार जो किताबें हैं उनको छापा गया और इसी किताबों को छाप करके यहां पर प्रचार प्रसार किया गया। तो आप देख रहे हैं शुरुआत में ये डेनिश कंपनी व्यापार के लिए आती है, लेकिन पायरेसी में चली जाती है। दोबारा फिर व्यापार करने आते हैं तो उनको बार बार अपने आप को रीस्टैब्लिश करना पड़ता है और अंततः जब इन्हें एकाधिकार मिलता है तो ये उसे संभाल नहीं पाते और लास्ट में 1799 में ये भारत में धर्म प्रचार करना शुरू कर देते हैं। तो एक सेट पैटर्न जो है आपको वो दिखाई ही नहीं दे रहा है, है ना। सही तरीके का पैटर्न अगर देखा जाए तो इसमें दिख ही नहीं रहा है और फाइनली जो है वो इसी काम में लगे रहते हैं। अब जिस समय ये सब काम कर रहे हैं उस समय इनके प्रतिद्वंदी हैं यहाँ पर, ऐसा नहीं है कि यूरोपियन प्रतिद्वंदी नहीं है, पुर्तगालियों को भी ऐसा नहीं कि पुर्तगाली अभी यहाँ पर आपके लिए नहीं है, ठीक है। उसके अलावा आपके पास में डच भी हैं आपका विरोध करने के लिए और अंग्रेज तो है ही हैं। तो आप इतना सब कुछ होने के बाद भी इतना लीनियंट वे में जो है ये काम नहीं कर सकते थे और अगर किए तो आपको इसका परिणाम जो है वो भोगना पड़ा। तो मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा कि जो डेनिश जो ईस्ट इंडिया कंपनी है इसके बारे में अगर ना भी पढ़ा जाए तो कुछ खास फर्क नहीं पड़ता है। धीरे धीरे करके कंपनी का पतन हो गया। पतन होने के पीछे भी कुछ कारण हैं। एक सबसे महत्वपूर्ण कारण जो इसके पतन का बताया जाता है वो नेपोलियन युद्ध बताया जाता है, ठीक है। अगर हम पतन के कारणों के बारे में लिखें तो पतन के पीछे एक आप कारण लिख सकते हैं जो कि है, अगर हम आ, बात कर रहे हैं पतन के बारे में तो इनके पतन के पीछे एक कारण हमको ये समझ में आता है कि जो नेपोलियन वॉर हुआ 1803 से लेकर के 1815 के बीच में, 1803 से लेकर के 1815 के बीच में नेपोलियन वॉर या नेपोलियन युद्ध, इसमें कह सकते हैं कि इसमें थोड़ी सी इन्वॉल्वमेंट के कारण या इस दौरान जो ब्रिटिश और डेनिश जो शिपिंग है वो मतलब आक्रमण करते हैं और इसको पूरी तरीके से तबाह कर देते हैं, खत्म कर देते हैं इनका काम। इसके अलावा भारतीय व्यापार में अगर हम देखें तो भारतीय व्यापार में ब्रिटिशर्स जो है वो धीरे धीरे तेजी से आ रहे हैं और क्योंकि ब्रिटिशर्स का प्रभाव बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो आगे चल करके ब्रिटिश कंपनीज ने डेनिश कंपनीज को मर्ज कर लिया अपने में या मिला लिया और 1845 के आते आते तक अंतिम जो इनकी कोठी थी सेरामपुर में, वो सेरामपुर की अंतिम व्यापारिक कोठी भी ब्रिटिशर्स ने अपने में मिला ली और जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसके साथ में ही ये डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी का मर्जिंग हो गया। तो इस तरीके से आ, तकरीबन 1845 से लेकर अठारह के आसपास तक पूरी तरीके से ये जो कंपनी है वो समाप्त हो गई, खत्म हो गई। तो डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी का कोई खास इतिहास नहीं था, लेकिन जो भी छोटा सा इतिहास था वो मैंने आपको यहाँ पर बताया। आई होप कि ये की सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। मुख्य तौर पर अब हम आगे बढ़ेंगे फ्रांसीसियों के एस्टैब्लिशमेंट को लेकर के, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के बारे में समझेंगे। ये महत्वपूर्ण है क्योंकि अब जो है अंग्रेजों के वर्चस्व की यहां पर बात होगी। अब क्योंकि आप इस क्रम में देखें तो फ्रांसीसियों से पहले आपने पुर्तगीज को देख रखा है, इससे इसके अलावा आपने डचेस को देख रखा है, इसके अलावा आपने अंग्रेजों को देख रखा है, इसके अलावा अभी अभी आपने डेनिश देखा, ठीक है। तो इस क्रम में अंत में कौन आ रहा है? वो आ रहे हैं फ्रांसीसी। तो आपके मन में ये प्रश्न स्वाभाविक रूप से जाएगा कि ये फ्रांसीसी अगर इतने स्ट्रांग थे जिन्होंने ब्रिटिशर्स को खोले हाथ टक्कर दिया, तो ये आखिर इतनी बाद में क्यों आए, उसके पीछे क्या कारण है? तो अगर हम देखें तो भारत में रिचले हैं और जो दूसरे फ्रांसीसी कोलबर्ट जैसे जो गवर्नर हैं, उन गवर्नर्स ने भारत में फ्रांसीसी एस्टैब्लिशमेंट जो है वो अच्छी तरीके से करके दिया था, शुरुआत उसकी करी थी। लेकिन इतना लेट क्यों करी थी, उसके पीछे रीजन क्या है? उसके पीछे जो रीजन है वो रीजन ये है कि सत्रहवीं शताब्दी के आसपास तक अगर हम देखें या सत्रहवीं शताब्दी का जो पूर्वार्ध है, पूर्वार्ध का मतलब शुरुआती जो रूप है, पूर्वार्ध और उत्तरार्ध समझते हैं ना, जैसे कोई भी सेंचुरी है उसका फर्स्ट हाफ जो होता है वो पूर्वार्ध कहलाता है और सेकेंड हाफ जो है वो उत्तरार्ध कहलाता है। तो सत्रहवीं शताब्दी की शुरुआत में आप ऐसे समझ लीजिए कि सत्रहवीं शताब्दी की शुरुआत तक ये जो फ्रांसीसी थे ये मेडागास्कर क्षेत्र में अपने आप को वहां से ट्रेडिंग करने में अपने आप को बिजी रखते थे। तो उनका जो व्यापार था, अब आप देखेंगे है ना, अगर आप मैप में थोड़ा सा एक बार लोकेट होने का प्रयास करें यहां पर देखिए जरा, ये है आपका फ्रांस, ये जो पोर्शन है ये फ्रांस का है, ठीक है। और ये आपका यहां पर मेडागास्कर द्वीप है, ये मेडागास्कर है अफ्रीका के पूरब में आपको जो देखने को मिल रहा है। उसी चीज को अगर आप यहां पर मैप में देखोगे तो यहां पर देखने को मिल रहा है कि ये जो लोग थे, ये लोग यहां से, ये लोग यहां से अपना व्यापार इस क्षेत्र में करते थे, ये वाला रीजन जो है इसको कवर करते थे। और जो ये मेडागास्कर द्वीप आपको दिख रहा है बेसिकली यहां तक ये फैले हुए थे। तो अब मेडागास्कर से आपको ईस्ट की ओर जाना था, ये आपका ईस्टर्न क्षेत्र है, भारत पड़ रहा है, और ये भारत के आगे जो आपको मसाला द्वीप पड़ रहे हैं देखने को, वो देखने को मिल रहे हैं। तो इधर इनको आना था, तो इधर आते आते तक इनको सेवनटीन सेंचुरी का फर्स्ट हाफ तक तक लग गया। अब भारत की ओर आने की जो प्रेरणा है वो मुख्य रूप से कोलबर्ट के द्वारा शुरू हो रही है। और उस समय फ्रांस में जो राजा है उसका नाम है लुई चौदहवां। लुई नाम के कई सारे वहां पर राजा हुए, Louis first, Louis second, Louis third, ऐसे करते करते लुई फोर्टीन्थ जो है वो फ्रांस का राजा है और उसका एक प्रधानमंत्री है जिसका नाम है कोलबर्ट। तो ये कोलबर्ट कौन है, या इसको कॉलबर्ट ऐसे भी लिखा जाता है, ये कॉलबर्ट जो है ये कौन है? ये इसी राजा का प्रधानमंत्री है या वजीर है। और यही वजीर या यही जो कॉलबर्ट है, इसी के प्रयासों से 1664 में फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का एस्टैब्लिशमेंट होता है। ठीक है, कब होता है? फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की एस्टैब्लिशमेंट जो है उसमें योगदान प्रमुख रूप से कौन दे रहा है? ये कोलबर्ट ही दे रहा है, 1664 में दे रहा है। और कंपनी का नाम है, आप देख सकते हैं, कंपनी डेस इंडेस ओरिएंटल। इसी को, अब ये तो फ्रांसीसी भाषा में नाम है, अब आप इसके ला और लगा लीजिए, ला कंपनी डेल इंडेस ओरिएंटलिस, ऐसे करके। तो इसी को हम भारत में क्या बोलते हैं? इसी को हम बोलते हैं भारत में फ्रांसीसी, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी। इसी को हम भारत में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी बोलते हैं। अच्छा, पिछले सेशन में मैं देख रहा था कुछ स्टूडेंट्स जो है वो कमेंट कर रहे थे कि सर आ, थोड़ा राइटिंग साफ लिखा करिए। तो भाई देखिए, ऐसी बात है कि हमें फ्लो में लिखना होता है। फ्लो का मतलब हम जिस गति से बोल रहे हैं उसी गति पे हमें लिखना भी होता है, वरना अगर हम पहले बोलेंगे फिर लिखेंगे तो जितनी देर हम लिख रहे होंगे उतनी देर हम शांत रहेंगे, और शांत रहेंगे तो आपको बहुत बोरिंग हो जाएगा लेक्चर और बहुत लेंदी भी हो जाएगा कि एक बार बोलें फिर एक बार लिखें। तो मैं बोलने के साथ साथ लिखने का प्रयास करता हूं, तो जितनी साफ राइटिंग में बना सकता हूं उसमें थोड़ा सा फर्क तो पड़ ही जाता है, वो उतनी साफ नहीं आती, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि आप में से तमाम सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जो मोबाइल फ्रेंडली नहीं है, मतलब मोबाइल यूज़ करने के फ्रेंडली नहीं है। मोबाइल फ्रेंडली होने का मतलब ये नहीं कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि दिन भर आप मोबाइल यूज़ करो, लेकिन टेक्नोलॉजी का यूज़ करना आज के समय में थोड़ा सा आना चाहिए। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जैसा वीडियो चल रहा होता है उसमें कुछ कलाकारी थोड़ी बहुत करते नहीं है। आपको वीडियो की क्वालिटी थोड़ी सी बढ़ानी पड़ेगी।
बाय डिफॉल्ट मेरे ख्याल से 240p या थ्री थ्री सिक्सटी पी ऐसे कुछ करके आसपास चलती है, तो आप उसको 720 के आसपास ला सकते हैं या 1080 के आसपास अगर ला सकते हैं, अगर आपके घर में ब्रॉडबैंड वगैरह लगा तो बिल्कुल क्लियर दिखाई देगा, एक एक चीज़ साफ साफ, ठीक है। वरना मतलब राइटिंग तो मैं अब और भी अच्छी कर सकता हूँ और भी अच्छा लिख सकता हूँ, लेकिन उतना ज़्यादा समय नहीं है। और आई होप कि आपको इतना ज़्यादा परेशानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो चीज़ मैं लिखता हूँ उसे लगातार बोलता भी रहता हूँ, ठीक है। तो ये जो छोटी छोटी हर्डल्स जो आप क्रिएट करते हैं, आ, उम्मीद करता हूं कि UPSC एस्पिरेंट्स होने के नाते आपको इस तरीके की चीज़ों से बचना चाहिए, ठीक है। कि सर दिख नहीं रहा है, सर थोड़ा सा जूम करिए, सर ये कलर लाइए, सर वो कलर लाइए, सर बैकग्राउंड वैसा है, बैकग्राउंड ऐसा है, इन सब चीज़ों का ध्यान हम पहले ही रख लेते हैं और तब आपको यहाँ पर देते हैं। आप में से कई सारे लोगों ने कहा कि सर जो इसका जो स्क्रीन है, बैकग्राउंड है, उसको ब्लैक कर दीजिए। अगर मैं इसकी स्क्रीन को अब बैकग्राउंड ब्लैक कर दूंगा ना, तो इसमें जो जिस स्टूडियो में मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसमें बहुत सारी चीज़ें रखी हैं, उसके रिफ्लेक्शंस आपको इसमें दिखने लगेंगे, और वो रिफ्लेक्शंस जब इसमें दिखाई देंगे, क्योंकि लाइटिंग है तो लाइट में उसके रिफ्लेक्शंस ब्लैक में बहुत साफ दिखाई देंगे। फिर आप कहेंगे सर बोर्ड चमक रहा है, दूसरी चीज़ें दिख रही हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपसे डिस्कशन नहीं कर सकते हैं, बट आई होप कि as an UPSC aspirants you can understand कि क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और किन्हें हमें अवॉइड करना है, किन्हें हमें ध्यान नहीं देना है, राइट। तो अपनी जो अपनी पढ़ाई का जो तरीका है उसको थोड़ा सा मेच्योर करिए और ध्यान से समझने का प्रयास कीजिए। तो मैंने फाइनली बताया कि फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो इस नाम से 1664 में कोलबर्ट के प्रयासों से स्टैब्लिश हो गई। उसके बाद अगर हम देखें तो एक चीज यहां पर और ध्यान रखनी, क्योंकि ये कोलबर्ट जो है वो अपने राजा का प्रधानमंत्री था और इसी की सलाह से और इन्हीं राजा की सहायता से कंपनी स्टैब्लिश हुई थी। तो एक चीज है यहां पर कि इस कंपनी पर जो फ्रांसीसी जो आ, आ, राजशाही है या फ्रांसीसी राजा जो है, उस फ्रांसीसी राजा का पूरी तरीके से या फ्रांसीसी सरकार का, या कह सकते हैं जो भी, मतलब आप जिसको जो भी नाम दे सकते हैं, फ्रांसीसी जो सरकार है उस सरकार का इस कंपनी पर पूर्ण नियंत्रण था, पूर्ण नियंत्रण, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि इसका पूर्ण नियंत्रण क्यों था। हालांकि काफी सपोर्टिव था और जब इस कंपनी को किसी प्रकार की सैन्य सहायता की जरूरत पड़ती थी या किसी प्रकार की आर्थिक सहायता की जरूरत पड़ती थी तो ये पूरा किया जाता था। फाइनली 1667 में फ्रांसिस कैरोन नाम का, या इसी को फ्रैंको कैरो भी बोलते हैं, इसी को हम फ्रैंको फ्रैंको कैरो, अब ये अंक की मात्रा है ना, इसको नाक में ऐसे बोलना है, मतलब कैरो, तो फ्रांसिस कैरोन, कैरोन में र ना जो है वो नहीं निकालना है आपको, तो इसी तरीके से रहता है। तो फ्रांसिस कैरो जो है ये 1667 में भारत की तरफ यात्रा करता है और इसकी यात्रा में एक ईरानी व्यक्ति साथ देता है, एक ईरानी निवासी है वो साथ देता है, जिसका नाम है मरकरा। इसका नाम क्या है? मरकरा। मरकरा जो है वो एक ईरानी है वो इसके साथ में भारत आता है। किसके साथ में? फ्रांसिस कैरो के साथ में, 1667। और 1668 में पहली फैक्ट्री सूरत में एस्टैब्लिश की जाती है। तो ये जो दल है फ्रांसिस कैरो और मरकारा का, ये वाला जो दल है ये पहला दल है जो भारत में व्यापार के लिए आ रहा है। इससे पहले एक नाम आपको कोलबर्ट का याद रखना है जिसने इस कंपनी को एस्टैब्लिश करवाया है। ये दल जब भारत आता है तो इसकी पहली फैक्ट्री एस्टैब्लिश होती है सूरत में, और मुझे नहीं लगता है कि आपको यहाँ पर सूरत को मैप में दिखाने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि सूरत की सूरत हम पहले ही आपको कई बार मैप में दिखा चुके हैं, राइट? याद है ना सूरत आप लोगों को याद है? आप मुझे बताइए कि सूरत जो है वो किस प्रांत में पड़ेगा, किस दिशा में पड़ेगा, ठीक है? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। तो ये पहली फैक्ट्री थी जो 1668 में स्टैब्लिश करी गई। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो इसी आ, आ, इसी मरकारा ने, ये जो इसके साथ में आया था फ्रांसिस कैरो के साथ में आया था, इसी मरकारा ने आगे बढ़ते हुए आ, एक विशेष काम यहां पर किया है कि जो पूर्वी जो तट है, जो गोलकुंडा वाला जो इलाका है, गोलकुंडा का जो इलाका है जो हमारे देश में पूर्वी तट पर दक्षिणी पूर्वी भाग में जो पड़ेगा, वहां पर गोलकुंडा के जो राजा थे, जो सुल्तान थे, उनसे बातचीत करके, वादा करके एक अधिकार पत्र वहां से ले लिया और एक अधिकार पत्र लेकर के वहां पे एक छोटा सा गांव का इलाका उनसे ले लिया, ठीक है। तो एक नाम आपको यहां पर और ध्यान रखना है कि ये जो मरकरा है, इसी ने गोलकुंडा के राजा से, गोलकुंडा के राजा से एक गांव लिया, गांव, एक गांव या कह सकते हैं एक जमीन जो है वो छोटी सी उस राजा से ले ली, और वो गांव लेकर के उसी जगह पर इसने 1669 में दूसरी फैक्ट्री डाली, और यही दूसरी फैक्ट्री मछलीपट्टनम या मसूलीपट्टनम के नाम से जानी जाती है, जहां पर पहले ही मैंने आपको बताया कि अंग्रेज जो हैं उनका भी अधिकार है, आ, इन्होंने भी अपनी व्यापारिक कोठी वहां स्टैब्लिश करी हुई है। मछलीपट्टनम में ही आपको पुर्तगालियों के व्यापारिक केंद्र भी आपको देखने को मिलते हैं। तो ये व्यक्ति यहां पर स्टैब्लिश हो जाता है। इसके अलावा अगर हम देखें तो आगे आगे 1669 में इन्होंने मसूलीपट्टनम को एस्टैब्लिश कर लिया। उसके बाद फ्रांसीसी मार्टिन का नाम यहाँ पर एक बहुत अच्छी तरीके से याद रखने की जरूरत पड़ती है। फ्रांसीसी मार्टिन जो है, फ्रांसीसी मार्टिन को सूरत और मसूलीपट्टनम की जिम्मेदारी जो है वो दे दी गई। तो ये जो दोनों केंद्र हैं, इसका जो गवर्नर जो बनाया गया, इसका जो गवर्नर जो बनाया गया वो फ्रांसिस मार्टिन, फ्रांसिस मॉर्टिन, या इसी को फ्रैंको मॉर्टिन के नाम से जाना जाता है, ठीक है, फ्रांसिस मॉर्टिन या फ्रैंको मॉर्टिन जो है उसको ये जिम्मेदारी दे दी गई। तो शुरुआत में आप देख रहे हैं कि किस तरीके से कंपनी आई, उसने अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में और दूसरी फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में 1668 और 1669 में जो है वो स्टैब्लिश कर दी। और मॉर्टिन को इस दोनों जगहों का जिम्मेदार या जिम्मेदारी दी गई और इस मॉर्टिन ने यहीं यहीं से जो है फ्रांसीसी शक्तियों का विस्तार जो है वो करना शुरू किया। और इसी फ्रांसिस मॉर्टिन ने इसी फ्रांसिस मॉर्टिन ने 1672 में तंजावुर के जो राजा थे, तंजावुर के राजा से एक और छोटा सा गांव लिया, एक और छोटा सा जमीन लिया, जमीन का टुकड़ा लिया, और उस जमीन के टुकड़े पर उसने एक व्यापारिक कोठी बनाई जिसे कहा गया सेंट थोमे। तो आपको तीसरा नाम याद रखना है, 1672 में सेंट थोमे फोर्ट, ठीक है। तो ये नाम आपको ध्यान रहेंगे। फिर से एक बार रिवाइज करा देता हूं। सूरत में पहली फैक्ट्री स्टैब्लिश हुई है, उसके बाद दूसरी हुई है आ, आपका मसूलीपट्टनम में 1668 और 69 में, और उसके बाद 1672 में सेंट थोमे जो है आपका तंजावुर में स्टैब्लिश हो रहा है। क्लियर हो गई बात यहां से, हाँ या नहीं? अब यहां एक चीज हमें ध्यान रखनी है कि जब उसने इन जगहों को एक्वायर कर लिया तो यहां पर एक छोटी सी प्रॉब्लम आगे आने वाली है, और वो छोटी सी प्रॉब्लम क्या आने वाली है कि गोलकुंडा का जो सुल्तान था उसने डचों के साथ मिलकर के पुर्तगालियों के ऊपर हमला किया। किसके साथ मिलकर के? गोलकुंडा, गोलकुंडा का जो सुल्तान है उसने डचों के साथ मिलकर के, जो डच यात्री आए थे, क्योंकि वो डचेस जो थे वो नहीं चाहते थे कि वो यहां स्टैब्लिश हो, तो उन्होंने गोलकुंडा के सुल्तान के साथ मिलकर के फ्रांसीसियों पर हमला किया, ठीक है। यहां पर यह पॉइंट आपको ध्यान रखना है। और इस फ्रांसीसी दल का जो सामना किया वो सामना दी द लॉ ने किया था, दी द लॉ, ऐसे मतलब फ्रांसीसी नेम कुछ आपको इसी तरीके से देखने को मिलते हैं, दी द लॉ या फिर दी हा लॉ कह सकते हैं इसको। यहाँ पे द की जगह ह लिख दीजिए, दी ह लॉ, ठीक है। तो दी ह लॉ ने ये सामना किया फ्रांसीसी गवर्नर के तौर पर, फ्रांसीसी दल के नेतृत्व के तौर पर, लेकिन ये हार गया। और क्योंकि ये हार गया तो ये जो सेंट थॉमे था ये इनके हाथ से निकल करके डचों के पास चला गया, डच प्राप्त कर पाते हैं इसको। ये पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया? लेकिन जो दूसरी फैक्ट्रीज जो थी अभी आपके पास थी, सूरत और मसूलीपट्टनम वाली, मैं आपको बता चुका हूं, सूरत, मसूलीपट्टनम, फिर सेंट थॉमे, ये क्रम आपको याद रखना है। सेंट थॉमे फ्रांसीसी जो है उसके ऊपर डच आक्रमण करेंगे लोकल राजा के साथ मिलकर के, डच उसमें फिलहाल जीत जाएंगे। लेकिन आगे की कहानी ये है कि वो जो फ्रांसिस कैरो मॉर्टिन जो था, उसने अपने एक दूसरे साथी के साथ जिसका नाम था बेलांग लेस्पिने, यानी अब मॉर्टिन और बेलांग लेस्पिने जो हैं ये वलीकोंडापुरम जो है उसके जो मुस्लिम शासक हैं, वलीकोंडपुरा के मुस्लिम जो सूबेदार हैं जिसका नाम है शेर खान लोदी, इसी शेर खान लोदी से एक और छोटा सा गांव लेंगे, ठीक है, मद्रास के पास में, मद्रास के पास, मद्रास के पास एक गांव जो है इन्होंने फिर प्राप्त किया। और ये वाला जो गांव प्राप्त किया मद्रास के पास, इसी गांव को उन्होंने आधुनिक शहर का एक रूप दिया, विकसित किया आधुनिक शहर के रूप में। और यही शहर 1674 में, 1674 में पौंडीचेरी के नाम से, पौंडीचेरी के नाम से जो है इसको विकसित किया गया। तो अब आपको एक और शहर मिल गया इन दो महत्वपूर्ण जगहों के बाद, सूरत और मसूलीपट्टनम नाम के इन दो महत्वपूर्ण जगहों के बाद एक और महत्वपूर्ण जगह मिली पौंडीचेरी। ठीक है, तो ये बात आपको समझ में आ गई। सोलह सौ चौसठ में इसको पूरी तरीके से, सोलह सौ चौहत्तर में इसको पूरी तरीके से किला बंद कर दिया गया और इसी किले बंद करने के बाद इसका नाम जो है फोर्ट लुई रखा गया। ये जो यहां पर जगह का नाम क्या रखा गया, फोर्ट लुई। वास्तविक रूप में फोर्ट लुई जो है फोर्टिफिकेशन को ही कहा जाता है फ्रांसीसी भाषा में। तो पौंडीचेरी जो जगह है उसका जब फोर्टिफिकेशन किया गया तो उसी को फोर्ट लुई बोला गया। तो ये फोर्ट लुई फ्रांसीसी एक्टिविटीज की जगह है पूर्वी अगर हम प्रदेश में देखें। और आगे चल करके फ्रांसीसियों ने इसी पौंडीचेरी को, जो आप देख सकते हो यहां पर 1674 में स्टैब्लिश हुआ है, 1701 जब आएगा, सत्रह सौ एक का जब समय आएगा तो इसे पूर्वी व्यापार का, पूर्वी व्यापार का, फ्रांसीसियों के पूर्वी व्यापार का केंद्र बना दिया जाएगा, यानी सेंटर बना दिया जाएगा, एक प्रमुख व्यापारी कोठी। जैसे आप लोगों ने ब्रिटिशर्स के बारे में पढ़ा होगा कि ब्रिटिशर्स ने तीन जगहों पर प्रमुख व्यापारी केंद्र स्टैब्लिश किए थे, और वो तीन जगहें कौन-कौन सी थी आपको मालूम है, बंबई थी, इसके अलावा मद्रास और बंगाल। ये व्यापारिक कोठी जैसे स्टैब्लिश की थी, वैसे इन्होंने पौंडीचेरी जो है वो व्यापारिक कोठी स्टैब्लिश की 1674 में और उसे अपना सेंटर या केंद्र बना लिया 1701 में। यहां तक बात सबको समझ में आ गई, यहां तक कहानी स्पष्ट है, सबको क्लियर है, हाँ या नहीं? बहुत ज्यादा कठिन नहीं है, इजीली आप इसको याद कर सकते हैं, one by one note down करते हुए आसानी से आप इसे याद कर सकते हैं, इसमें कोई खास परेशानी वाली बात नहीं है। बहरहाल अब जरा देखिए आगे, मद्रास के निकट आ, ये मैंने आपको बताया एक गांव लिया, सोलह सौ सत्रह सौ चौसठ में इसे पौंडीचेरी नाम दिया गया और इसी पौंडीचेरी को आगे चल करके उन्होंने अपना व्यापारिक केंद्र बना लिया। इसके बाद जो फ्रांसिस मॉर्टिन है या फ्रैंको मॉर्टिन जिसको कह सकते हैं, उसी फ्रांसिस मॉर्टिन को ही एक नाम यहां पर आप लिखेंगे कि इसी फ्रांसिस मॉर्टिन को ही पौंडीचेरी का मैं यहां लिख दे रहा हूं फ्रांसिस या फ्रैंको मॉर्टिन, फ्रैंको मॉर्टिन को क्या कहा जाता है? भारत में, भारत में फ्रांसीसियों का, फ्रांसीसियों का वास्तविक संस्थापक, वास्तविक संस्थापक कहा जाता है, संस्थापक। ठीक है, तो फ्रांसीसियों का वास्तविक संस्थापक किसे कहते हैं? फ्रांसिस मॉर्टिन को कहते हैं। और क्यों कहते हैं? क्योंकि आप देख सकते हैं इसी की सहायता से इतने सारे जो शहर हैं वो स्टैब्लिश किए गए और फाइनली आपने एक व्यापारिक केंद्र भी स्टैब्लिश किया हुआ है। आ, लेकिन आगे चल करके फ्रांसीसियों और डचों के बीच में कुछ युद्ध होते हैं। उससे पहले इन्होंने पूर्व उत्तर में आगे बढ़ते हुए बंगाल में अपनी प्रेसिडेंसी या अपनी जो केंद्र है उसको स्टैब्लिश करने के बारे में सोचा और इसके लिए उन्होंने बंगाल में शाइस्ता खां से एक जगह ली और इस जगह का नाम रखा गया चंदरनगर। तो अब दक्षिण पूर्व से थोड़ा सा उत्तर पूर्व की ओर आगे बढ़ते हुए बंगाल में इन्होंने चंदरनगर को भी स्टैब्लिश कर लिया। तो अब ये चौथा पांचवा नाम आपके सामने आ रहा है। सूरत आपने देखा, मसूलीपट्टनम आपने देखा, सेंट थॉमे देखा, उसके बाद आपने पौंडीचेरी देखा और यह पांचवा नाम है चंदरनगर, लेकिन सेंट थॉमे अभी इनके हाथ से जा चुका था। आगे चल करके सिक्सटीन हंड्रेड नाइंटी के आसपास जो है ये चंदरनगर स्टैब्लिश किया गया था। सिक्सटीन हंड्रेड नाइंटी से लेकर के नाइंटी टू के बीच में चंदरनगर स्टैब्लिश किया गया। उसके बाद आगे क्या हुआ कि फ्रांसीसियों और डचों के बीच में कुछ युद्ध हुए और इस युद्ध का प्रभाव ये हुआ कि भारत में इसका मतलब फ्रांसीसियों और डचों के युद्ध यूरोप में होने शुरू हुए, यहां नहीं, यूरोप में। भाई यूरोप में ही फ्रांस भी है, यूरोप में ही डच भी है, उनके आपसी वहां पे झगड़े हुए और उनके आपसी झगड़ों का परिणाम यह हुआ कि ये भारत में भी लड़ पड़े और भारत में इनकी लड़ाई जो है वो 1693 में शुरू हुई। 1693 में भारत में फ्रांसीसी और डच ये जो है वो आमने सामने आ गए और जब ये फ्रांसीसी और डच भारत में आमने सामने आए तो इनमें जो लड़ाई हुई उसमें कह सकते हैं कि आपस में कुछ समय बाद दोनों में संधि हो गई, मतलब लड़ाई का कोई निर्णायक हल नहीं निकला और हल यही निकला कि दोनों के बीच में संधि हो गई और ये संधि कहलाती है रिजविक की संधि। और ये संधि कब हुई? 1697 में। तो आप देखिए 1697 में, 1693 में जो फ्रांसीसी और डच के बीच में जो युद्ध शुरू हुए उस युद्ध का अंत 1697 में रिजविक की संधि के साथ हुआ और इस संधि के परिणामों के साथ डचों ने डचों ने जो भी फ्रांसीसी केंद्र फ्रांसीसी जो केंद्र लिए थे उन्हें वापस कर दिया। उन्हें क्या कर दिया? उन्हें वापस कर दिया। ठीक है, जो फ्रांसीसी केंद्र थे वो जो है वो वापस कर दिए गए। और स्वाभाविक सी बात है कि इस तरीके से सेंट थोमे जो इन्होंने खो दिया था, उस सेंट थोमे को इन्होंने यहां से वापस पा दिया। तो ये आपको एक तरीके से देखने को मिलता है। इस दौरान हम ये कह सकते हैं कि <clears throat> जो ये फ्रांसिस कैरोन है या मॉर्टिन जो है, ये भारत में बहुत सारी ऐसी चीजें कर रहा है जिसकी वजह से जो जो फ्रांस है या फ्रांसीसी जो साम्राज्य है उसको अच्छी तरीके से स्टैब्लिश किया गया है, उसको अच्छी तरीके से संचालित किया गया। तो एक मजबूत शुरुआत जो है इस व्यक्ति ने यहां पर दे दी है। अब ये जो मजबूत शुरुआत है, क्या इस मजबूत शुरुआत का लाभ आगे आने वाले जो फ्रांसीसी अधिकारी या व्यापारी या गवर्नर्स होंगे वो उठा पाएंगे? तो आपको मैं बता दूं कि आगे कुछ समय तक फ्रांसीसी उतनी तीव्र गतिविधि से काम नहीं कर पाए। मतलब 1706 की अगर हम बात करें तो 1706 में आपने देखा कि इधर जो फ्रांसिस मॉर्टिन है उसने यहाँ पर युद्ध किया, फिर 1697 में रिजवी की संधि हुई, जीते हुए हारे हुए जो प्रांत थे उसको फिर से वापस लिया, और फाइनली अपनी मृत्यु तक, उसकी मृत्यु जो है 1600 1706 में हुई, और 1706 तक उसने फ्रांसीसियों को एक मजबूती दी। लेकिन 1706 से लेकर के 1720 तक अगर हम बात करें तो कोई खास फ्रांसीसी एक्टिविटीज आपको नहीं दिखती हैं। लेकिन हाँ, इसमें एक पॉइंट जरूर इंपॉर्टेंट है और वो ये है कि इस दौरान पांच फ्रांसीसी गवर्नर भारत आए। पांच फ्रांसीसी गवर्नर जो थे वो भारत आए, लेकिन इन पांचों फ्रांसीसी गवर्नरों में वो योग्यता नहीं थी जो फ्रांको मॉर्टिन में थी। फाइनली इस तरीके से दूसरे मजबूत प्रशासक जो भारत आए वो आपको 1720 से 42 के मध्य में दिखे, और 1720 से 1742 के मध्य में जो भी आपको गवर्नर्स दिखाई देते हैं उनमें दो गवर्नर्स का नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक का नाम है लीनो और दूसरे का नाम है ड्यूमा। ये लीनो और ड्यूमा ने भारत में आकर के थोड़ा सा फिर से उसी तरीके का प्रचार प्रसार करना शुरू किया जैसा मॉर्टिन ने करना चाहा था। और इन सब लोगों की सहायता से अगर हम देखें तो लगभग ये मॉरिशस है, माहे है, कराइल, इसमें जो क्षेत्र लिखे हुए हैं इन पर अधिकार होने शुरू हो गए, जिसमें से मॉरिशस 1721 में, 1721 में, 1724 में, 1724, 1724 जो है ये मालाबार तट के तरफ एक जगह पड़ती है, माहे द्वीप पड़ता है, उस पर अधिकार कर लिया। और 1739 में, 1739 में कराइल।
जो तटीय भाग है उस पर इन्होंने अपना अधिकार कर लिया। एक बार आ, मैं देखता हूं कि यहाँ मैप है या नहीं है, है यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा ये वाले इलाके जो है आपको कहाँ देखने को मिलेंगे। जैसे कि मॉरिशस, मॉरिशस वाला पार्ट जो है, मॉरिशस वाला जो पार्ट है वो आपको यहाँ पर दिख नहीं रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं दिखा दूंगा आगे चल करके। ये ये मॉरिशस वाला पार्ट आपको देखने को मिल रहा है। ये देखिए, ये अफ्रीका है, आप ग्लोब में देख पा रहे हो, ये आपका अफ्रीका है, अफ्रीका का दक्षिणतम तट है। ये आपको मेडागास्कर मैंने दिखाया था, ये आपको मेडागास्कर दिखाया था, मेडागास्कर ये द्वीप है। इसी मेडागास्कर द्वीप के पास बहुत छोटा सा एक द्वीप है जिसका नाम है मॉरिशस, मॉरिशस, ठीक है। इस मॉरिशस पर फ्रांसीसियों का कब्जा हो गया, धीरे धीरे पूर्व की तरफ ही है एक तरीके से देखा जाए, ठीक है। तो ये मॉरिशस है। और मॉरिशस के अलावा आपको मैंने दो चीजें और बताई थी, एक माहे दिखाया था, एक कराईकल दिखाया था। तो माहे आपको इधर दिखाई देगा, इधर ये जो तटीय भाग है जो मैंने आपको बताया कि मालाबार जो कोर्ट है, ये मालाबार कोर्ट, यहां पर आपको देखने को मिलेगा माहे, इस जगह पर माहे देखने को मिलेगा। और तीसरा जो मैंने आपको पॉइंट दिखाया था वो था कराईकल। कराईकल जो है वो आपको इस तरफ देखने को मिलेगा, इस तरफ यहां पर आपको कराईकल देखने को मिलेगा, कराईकल, ठीक है। तो आप मैप में इस तरीके से लोकेट कर सकते हो इन तीनों जगहों को और आसानी से देख सकते हो कि इन दो जगहों पर और पीछे इधर जो है आपका जो मॉरिशस है, जो अफ्रीका के आगे मेडागास्कर के ठीक आगे छोटा सा द्वीप पड़ता है, इधर कहीं अफ्रीका होगा, यहाँ पर छोटा सा मेडागास्कर होगा और यहाँ पर मॉरिशस होगा। तो ये जगहें जो हैं वो कवर करी गई हैं, किसके द्वारा कवर करी गई हैं, इन लोगों के द्वारा इस दौरान कवर करी गई हैं। तो आप देख सकते हैं 1721, 1724 और 1729 तक इस तरीके के अधिकार जो है वो किए गए। लेकिन महत्वपूर्ण बात यहां पर एक है जो वो आपको मैं बताना चाहूं, वो महत्वपूर्ण बात क्या है, 1742 के आते आते तक, 1742 तक, तो इन्होंने ये यहां पर आते हैं, व्यापार करते हैं और व्यापार के दृष्टिकोण से जो थोड़े बहुत युद्ध, शांति या समझौते वगैरह जो करने होते हैं वो करते हैं। लेकिन क्योंकि इस स्थिति तक आप देखेंगे ब्रिटिशर्स काफी ज्यादा मजबूत हो चुके थे और ब्रिटिशर्स और फ्रांसीसी के यूरोप में भी बहुत सारे संघर्ष होते रहते थे, लड़ाइयां चलती रहती थी उनके आपस में। तो इसीलिए इन्होंने भारत में, इन फ्रांसीसियों ने भारत में 1742 में साम्राज्यवाद, साम्राज्यवाद विस्तार जो है जो है वो करना शुरू किया। यानी कि अब ये अपनी जो कॉलोनीज हैं उनका एक्सपेंशन करना शुरू करेंगे, क्योंकि ब्रिटिशर्स भी इसी नीति का यहां भारत में पालन कर रहे थे। यानी वो व्यापार करने तो आए ही आए थे, साथ ही साथ वो भारत में जो राजनीतिक इंटरफेरेंस है वो करना चाहते थे, उससे लाभ लेना चाहते थे और इसके माध्यम से अपना प्रचार प्रसार भारत में करना चाहते थे। तो इसी नीति को फ्रांसीसीज ने 1742 के आसपास अपनाना शुरू कर दिया। और क्योंकि अभी तक कोई दूसरी व्यापारिक जो गतिविधियां होती थी यूरोप की तरफ से जो यहां पर होती थी, वो अंग्रेजों की इस नीति का पालन नहीं करते थे, ये फ्रांसीसी इस नीति का पालन करने पहली बार आए थे, तो इसीलिए भारत में भी फ्रांसीसी और ब्रिटिशर्स का जो है या अंग्रेजों का जो है वो आपको संघर्ष देखने को मिलता है या युद्ध देखने को मिलता है। और इसी संघर्ष में प्रथम कर्नाटक वॉर या सेकंड कर्नाटक वॉर को आप पढ़ते हैं। लेकिन उस संघर्ष की शुरुआत जो है वो कैसे हो रही है, थोड़ा उसके ऊपर भी एक बार नजर डाल लेते हैं। जैसे मैंने बताया कि फ्रांसीसी और अंग्रेजों के संघर्ष जो है वो शुरू हो जाएंगे। क्यों शुरू हो जाएंगे, उसका कारण जो है, जैसे अंग्रेज अपने औपनिवेशीकरण को बढ़ा रहे थे और अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहते थे, वैसे ही फ्रांसीसीज ने भी ऐसा ही करना शुरू कर दिया। भारत में एक तो कारण यह हुआ अंग्रेजी और फ्रांसीसी संघर्ष का, एक कारण तो यह है। क्या कारण है? साम्राज्यवादी विस्तार की नीति को अपनाना, किसके द्वारा? फ्रांसीसी के द्वारा। दूसरा कारण भी है, दूसरा कारण है ऑस्ट्रिया पर अपने उत्तराधिकार को लेकर के युद्ध। दूसरा कारण जो है ऑस्ट्रिया पर, ऑस्ट्रिया पर उत्तराधिकार, ठीक है, ऑस्ट्रिया पर उत्तराधिकार का युद्ध। और यह युद्ध यूरोप में शुरू हुआ फ्रांसीसी यानी कि फ्रांस और ब्रिटेन के बीच। तो ब्रिटेन और फ्रांस के बीच यूरोप में ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार को लेकर के क्योंकि युद्ध चल रहा था, तो ये जहां जहां पर थे वहां वहां पर भी युद्ध करने लगे। और क्योंकि ये भारत में थे तो भारत में भी ब्रिटिशर्स और फ्रांसीसी का युद्ध होने लगा। श्रेष्ठता हर जगह साबित कर रहे हैं, ठीक है। तो दो कारण हो गए, एक तो इन्होंने साम्राज्यवादी नीति भारत में अंग्रेजों की तरह शुरू कर दी, तो अंग्रेजों को लगा कि अब ये भी उसी में आ गए, अभी तक व्यापार कर रहे थे, अपने व्यापार से मतलब रखें, तो ऐसा ना करके उन्होंने भी चीजों को जब अपनाया तो यहां पर एक तो कारण ये बन गया, दूसरा यूरोप में भी ये लड़ रहे थे तो उस लड़ाई का भी असर यहां पर पड़ा। लेकिन जिस समय भारत में एंग्लो फ्रांसीसी वॉर्स शुरू हो रहे हैं, उस वॉर के बारे में पढ़ने से पहले पहले हम ये जान लें कि भारत में अभी तक इनकी स्थिति कैसी है, यानी इस समय तक फ्रांसीसी जो है वो कितनी पकड़ भारत में कर चुके हैं, कहां कहां उनकी कोठी स्टैब्लिश है, और उस समय तक अंग्रेजों की क्या हाल है, उसको अगर हम देखें तो फ्रांसीसी जो हैं, फ्रांसीसी जो हैं उनकी बात करें तो पौंडीचेरी जो है इनका प्रमुख व्यापारिक केंद्र था, बन गया था, मैंने आपको बताया था। और ये जितने भी इनके व्यापारिक केंद्र थे, इन सब का जो मुख्यालय था, हेडक्वार्टर जो था, वो मुख्यालय ये पौंडीचेरी ही था।
और इस मुख्यालय के कई सारे उप मुख्यालय थे, सब हेडक्वार्टर्स थे। वो सब हेडक्वार्टर्स मसूलीपट्टनम में, कराईकल में, माहे में, सूरत में और चंद्रनगर में खोले गए थे। और ये सब कैसे कैसे और कब कब एस्टैब्लिश हुए हैं, सबके बारे में मैंने आपको डेट वाइज बता दिया। ठीक है, एक बार रिमाइंड करिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि उन्होंने चंदरनगर कब एस्टैब्लिश किया। अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया है, आपने अगर ध्यान से सुना है तो मुझे बताइए कि फ्रांसीसियों ने चंदरनगर बंगाल में किससे प्राप्त करके बनाया था और कब बनाया था। ठीक है, अभी थोड़ी देर पहले डिस्कशन किया था। अब अगर हम फ्रांसीसियों के अलावा अंग्रेजों की बात करें तो अंग्रेज जो हैं उनके तीन प्रमुख व्यापारिक केंद्र हैं, जैसे इनका पौंडीचेरी है वैसे इनके तीन मुख्यालय हैं, एक मद्रास में है, एक बंबई में है और एक कलकत्ता में है। और मैं आप लोगों से सुनना चाहूंगा, जितने भी हमारे पुराने व्यूअर्स हैं, कल वाले जो सेशन को देख चुके हैं, मैं उनसे कमेंट सेक्शन में एक चीज और जानना चाहूंगा कि आप मुझे बताइए कि बंबई जो शहर है, उस बंबई शहर, आधुनिक बंबई का निर्माता किसे कहते हैं? आधुनिक बंबई का निर्माता किसे कहते हैं? जितने लोग बंबई से देख रहे हैं वो लोग जरूर बताएं। ठीक है, तो ये दो क्वेश्चंस हैं जिसके बारे में मैं पहले चर्चा कर चुका हूं, बताइएगा। बहरहाल इस समय इंडिया में सिचुएशन इनकी ऐसी है कि फ्रांसीसी मसूलीपट्टनम, फ्रांसीसी जो है पांडिचेरी, मसूलीपट्टनम, कराईकल, माहे और चंदानगर में है, और मद्रास और बंबई और कलकत्ता में अंग्रेज हैं, और इनके सब हेडक्वार्टर्स जो हैं वो तो बहुत सारे, मतलब बहुत उन्होंने, क्योंकि इनसे पहले आए थे तो ये ये पहले थे। तो इसका मतलब ये हुआ कि इन्हीं जगहों के वर्चस्व को लेकर के इनके और इनकी ये वाली जो जगहें हैं और मद्रास के आसपास की जो जगहें हैं, इन्हीं को लेकर के आपस में संघर्ष होने वाला है भाई, क्योंकि ये यहीं पर हैं एस्टैब्लिश, तो ये जहां पर है वहीं पर युद्ध करेंगे, स्वाभाविक सी बात है। तो इसीलिए मैंने आपको इन युद्ध के बारे में बताने से पहले वो लोकेशंस रिमाइंड करा दी कि कहां भारत में फ्रांसीसी हैं और और अंग्रेज जो है वो भारत में कहां हैं। तो चलिए अब आगे देखते हैं जो युद्ध है वो किस प्रकार से आगे शुरू होगा। अब इस युद्ध को समझने से पहले ये ये मेला मैप मैंने आगे की जो चीजें थी उसको बताने के लिए यूज किया था, इसको हम दोबारा यूज करेंगे, इसलिए इसमें जो चीजें लिखी हैं उसको हम इरेज कर देते हैं पहले, फिर आगे की चीजों पर डिस्कशन करेंगे। देखिए, जैसा कि मैंने बताया कि भारत में फ्रांस और ब्रिटिशर्स के जो युद्ध हैं वो कर्नाटिक वॉर्स के रूप में जाने जाते हैं, लेकिन उससे पहले जो सिचुएशन है वो मैंने आपको यहां पर बता दी है कि कौन कौन कहां कहां एस्टैब्लिश है। और अगर हम इस स्थिति की बात करें तो इस स्थिति में हमको पहला कर्नाटक युद्ध पढ़ना होगा, और ये पहला कर्नाटक युद्ध जो है वो 1764 से 1700 माफ कीजिएगा 1746 से 1748 के बीच हुआ।
क्योंकि हम पहले कर्नाटक युद्ध की बात कर रहे हैं तो हमें कर्नाटक की सिचुएशन को समझना है। तो कर्नाटक जो है उस समय हैदराबाद सूबे का अंग था, हैदराबाद सूबे का अंग था। देखिए, पहले सूबा का मतलब प्रोविंस, जिसे आप, आप आजकल आप जिला कहते हैं। तो जैसे मान लेते हैं कि उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश में लखनऊ एक डिस्ट्रिक्ट है, जिला है, बाराबंकी जिला है, अवध फैजाबाद जिला है। उसी तरीके से हैदराबाद जो है उस हैदराबाद प्रोविंस में कर्नाटक आता था, उस हैदराबाद जिले के अंदर ये कर्नाटक आता था, उसके राज्य क्षेत्र के अंतर्गत आता था। और हैदराबाद जो था वो पहले आ, आ, कह सकते हैं कि वो हैदराबाद जो है वो आ, जो नवाब हैं उनके अंतर्गत, हैदराबाद में भी नवाब हुआ करते थे। हैदराबाद जो है वो पहले आ रहा है मुगलों के अंतर्गत। हैदराबाद जो मुगलों के अंतर्गत आ रहा है वो हैदराबाद मुगल से स्वतंत्र होकर के अपने आप को शासित करना चाहता है, और उसी तरीके से कर्नाटक भी हैदराबाद से स्वतंत्र होकर के अपने आप को शासित करना चाहता है। अंतर समझ गए? हैदराबाद जो है वो मुगलों के अंतर्गत आ रहा है और मुग और हैदराबाद के अंतर्गत कर्नाटक आ रहा है। तो मुगलों ने मुगलों से जब हैदराबाद स्वतंत्र होने की इच्छा रख रहा है तो कर्नाटक भी हैदराबाद से स्वतंत्र होने की इच्छा रख रहा है। मुगलों से हैदराबाद स्वतंत्र होना चाहता है और हैदराबाद से जो कर्नाटक है वो स्वतंत्र होना चाहते हैं। ये एक भारत की सिचुएशन है, इंटरनल जो सिचुएशन है वो मैंने आपको बताई। अब इसमें कैसे इंटरफियर ये दोनों कंट्रीज करेंगी, दोनों कंट्रीज कौन, फ्रांसीसी और ब्रिटिशर्स करेंगे, उसको हम समझने का प्रयास करेंगे। तो मैंने बताया कि कर्नाटक जो है वो हैदराबाद सूबे का अंग है और जिस समय भारत में प्रथम कर्नाटक युद्ध शुरू होने जा रहा है उस समय अगर आप देखोगे तो पौंडीचेरी जो है, भारत में पौंडीचेरी जो जगह है वहां पे जो फ्रांसीसी जो कोठी बनी है, जो फ्रांसीसी जो किला है, उस पर वहां पर जो है डुप्ले नाम का फ्रांसीसी गवर्नर बैठा हुआ है। मतलब डुप्ले फ्रांसीसी गवर्नर उस समय, ये आपको समझना है। और ये गवर्नर कहां पर है, पौंडीचेरी में। इसी समय मद्रास जो कि अंग्रेजों के पास है उसमें गवर्नर बन करके निकोलस मोर्स बैठा है। तो ये है अंग्रेज और ये है डुप्ले। तो मैं आपको साथ ही साथ सिचुएशन बताते हुए चल रहा हूं कि क्या स्थिति भारत की है, क्या स्थिति ब्रिटिशर्स की है, दोनों की स्थिति बहुत अच्छे से बता रहे हैं। यहां यह भी ध्यान रखना है कि 1740 में ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकार का युद्ध जो है वो शुरू हो चुका है। तो अगर हम उन कारणों की बात करें कि प्रथम कर्नाटक युद्ध क्यों हो रहा है, तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो कारण हमको देखने को मिलता है, सबसे महत्वपूर्ण जो कारण हमको देखने को मिलता है, पहला कारण जो है, भारत में ये क्यों लड़ रहे हैं? भारत में लड़ने का पहला कारण है फ्रांसीसी जो हैं वो वो क्या करना चाहते हैं, व्यापारिक केंद्र जो है अपना फैलाना चाहते हैं। मैंने बताया थोड़ी देर बाद। पहला जो कारण है वो व्यापारिक केंद्र का, व्यापारिक जो केंद्र हैं उनका विस्तार।
और ब्रिटिशर्स क्या चाहते हैं, इस विस्तार को रोका जाए। ये पहला कारण है भारत में इस युद्ध का। लेकिन दूसरा कारण जो है वो भी कम महत्वपूर्ण नहीं है। जैसा कि मैंने बताया कि 1740 में ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकार का जो युद्ध है चल रहा है, यूरोप में जो चल रहा है, यूरोप में, यह ध्यान रखना है, यहां नहीं चल रहा है भारत में, लेकिन उसका प्रभाव जो है वो भारत में पड़ रहा है। 1740 में जो ये उत्तराधिकार का युद्ध शुरू हुआ, इसकी खबर भारत में 1744 में पहुंची। 1744 में उत्तराधिकार के इस युद्ध की खबर जो है, ये खबर जो है वो कहां पहुंचती है, ये खबर भारत पहुंचती है कि भाई हमारे देश जो है वो आपस में यूरोप में लड़ रहे हैं। और जब भारत में 1744 में इस उत्तराधिकार के युद्ध की खबर पहुंचती है तो उस समय अगर आप देख रहे हैं कि ये दोनों लोग एक्टिव हो जाते हैं। कौन? डुप्ले और निकोलस मोर्स। डुप्ले और निकोलस मोर्स। अब जरा मैप पे एक बार नजर डाल लीजिए। ये है पौंडीचेरी, क्योंकि इन जगहों का इस्तेमाल होने वाला है। पौंडीचेरी से थोड़ा ऊपर आप जाएंगे तो मद्रास, या मद्रास के दक्षिण में पौंडीचेरी, पौंडीचेरी के उत्तर में मद्रास, ऐसे याद रख सकते हो आप, ठीक है। ये कर्नाटक जोन है, ये आपका ये पूरा का पूरा इधर वाला जो पोर्शन आप देख रहे हो ये हैदराबाद का आप देख रहे हो, ये हैदराबाद है, ये कर्नाटक का हिस्सा है, ठीक है। तो हैदराबाद और कर्नाटक इस तरीके से ऊपर नीचे ही हैं, और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये छोटा सा मद्रास है और यहाँ पर ये पौंडीचेरी है। तो मैंने बताया कि पौंडीचेरी में कौन बैठा है, डुप्ले बैठा है। पौंडीचेरी में कौन बैठा है, यहां पर कौन है, डुप्ले। और जो ये मद्रास है, ये मद्रास में कौन बैठा है, निकोलस मोर्स बैठा है, ठीक है। समझ में आई कि नहीं बात? ये दोनों बात समझ में आ गई। अब यहां पर हमको यह ध्यान रखना है कि जिस समय इस तरीके की स्थितियां बनी, जब 1744 में स्थितियां बनी कि भाई दोनों आपस में लड़ने की स्थिति में आ गए, तो लड़ने में कमजोर कौन था? वो कमजोर था फ्रांसीसी जो पोर्शन है वो। क्यों कमजोर था? क्योंकि डोपले ये अच्छी तरीके से जानता था कि ब्रिटिशर्स की तुलना में जो हमारी नौसेना है, जो जहाजी बेड़ा है, वो कमजोर है, और अगर हम ऐसी स्थिति में इनसे लड़ेंगे, अगर हम ऐसी स्थिति में इनसे लड़ेंगे तो लड़ करके निश्चित रूप से अपने इन व्यापारिक केंद्रों को हम खो देंगे, और ऐसे में ब्रिटिशर्स को बहुत लाभ होगा। इसलिए डुप्ले ने चालाकी करते हुए, कूटनीतिज्ञता का प्रदर्शन करते हुए निकोलस मोर्स से मुलाकात करी, यानी उससे जो है वार्ता करी, और वार्ता करके इसके पास एक संदेश भेजा और कहा कि हम लोगों को उदार नीति का उदार नीति का पालन करना चाहिए और अपने अपने केवल व्यापार पर ध्यान देना चाहिए, ना कि यहां पर हमें युद्ध करना चाहिए, क्योंकि ये दूसरा देश है, यहां पर हमें युद्ध नहीं करना चाहिए। एक प्रपोजल दिया कि हमें आपस में लड़ना नहीं है। जिस समय ये प्रपोजल निकोलस मोर्स के पास पहुंचा, उसी समय निकोलस मोर्स के पास यह खबर भी पहुंची कि निकोलस मोर्स की सहायता के लिए इंग्लैंड से बॉर्नेट को भेजा गया है और बॉर्नेट बहुत बड़े जहाजी बेड़े को ला करके इसके साथ जोड़ना चाहता है। किसके साथ? इस निकोलस मोर्स के साथ। इससे निकोलस मोर्स की जो स्थिति है वो और ज्यादा मजबूत होने वाली थी। हालांकि निकोलस मोर्स के पास अगर ये बॉर्नेट नहीं आता तो भले ही डुप्ले को ये लगता था कि नौसेना हमारी इससे कमजोर है, लेकिन थोड़ा बहुत इस बात का एहसास निकोलस को भी था कि उतनी मजबूती अभी हमारे पास भी नहीं है, हो सकता है कि हम हार जाएं, एक पॉसिबिलिटी थी। तो इसलिए वो इनकार भी नहीं किया इसके प्रपोजल का, लेकिन स्वीकार भी नहीं किया, क्योंकि निकोलस मोर्स को यह पता चला था कि बॉर्नेट आ रहा है, तो वो कंफर्म कर लेना चाहता था कि बॉर्नेट आ जाए फिर हम जवाब दें। वो ये चाहता था कि जब ये बॉर्नेट आ जाएगा तब हम जवाब देंगे। तो इसलिए जो ये उधार की जो नीति है, इस प्रपोजल को इस बॉर्नेट ने क्या रखा, आ, उसको जो है होल्ड ऑन रखा कि अभी इस पर जवाब नहीं दिया, इस नीति पर या इस सहयोग पर कोई जवाब नहीं दिया, कोई जवाब जवाब नहीं। और जब इस नीति पर उसने कोई जवाब नहीं दिया तो एक तरीके से डुप्ले जो है यहां पर फेल हो गया, यानी उसे लगा कि अब युद्ध तो यहां पर तय है, तो युद्ध को कैसे रोका जाए। इसने दूसरी चाल चली। तो पहली चाल तो ये थी, दूसरी चाल क्या चली, कर्नाटक में उस समय जो शासक थे वो थे अनवरुद्दीन, नवाब अनवरुद्दीन। नवाब अनवरुद्दीन जो है वो कर्नाटक के नवाब थे। तो इस डुप्ले ने अनवरुद्दीन से मुलाकात की और इनको बताया कि अगर हमारे युद्ध होंगे तो आपको भी इससे बहुत सारा नुकसान होने वाला है, और इसलिए आप, आप आपको मैं सजेशन देना चाहता हूं या आपको चाहिए कि आप अपना फरमान जारी करें और शांति बनाए रखने के लिए अपने क्षेत्र में युद्ध ना होने दें, युद्ध ना होने दें, यानी ऐसा आदेश जारी करिए कि आप हमारे क्षेत्र में युद्ध नहीं लड़ेंगे। तो भाई आप देख सकते हैं ये दोनों ही कर्नाटक रीजन में पड़ रहे हैं, ये मद्रास और पौंडीचेरी दिख रहे हैं ना, व्हाइट वाला जो एरिया दिख रहा है आपको, ये दोनों ही मद्रास रीजन में पड़ते हैं। इसलिए इसने फरमान जारी किया कि हमारे क्षेत्र में कोई युद्ध नहीं होगा। ये डुप्ले की बात मानते हुए उसने फरमान जारी किया और इस प्रकार से इस फरमान के कारण अंग्रेज जो हैं इस फरमान को मानना उनके लिए मजबूरी थी, क्योंकि अभी वो उतना स्टैब्लिश नहीं हुए थे और वो नवाब को क्रोधित भी नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने नवाब की बात मान ली। और भले ही ये बॉर्नेट की सहायता आई या आने वाली थी, आ रही थी, रास्ते में थी अभी, फिर भी इसने जो है युद्ध नहीं किया डुप्ले के साथ। और इस तरीके से डुप्ले ने बगैर लड़े अपना जो फ्रांसीसी डेरा था उसको बचा लिया। तो ये एक कहानी थी जो मैंने आपको बताई। तो क्योंकि अपनी बुद्धिमानी से डुप्ले ने अपनी फ्रांसीसी बस्तियां जो थी वो बचा ली थी और अब जो है उसे अपनी सेना को मजबूत करने का थोड़ा सा मौका मिल गया था।
अब जरा देखिए, इसी बीच कहानी थोड़ा सा चेंज लेती है, ट्विस्ट होता है यहां पर, और वो क्या है कि अब यहां पर जगह मिल गई, रास्ता, समय मिल गया आपको थोड़ा कि भाई युद्ध नहीं होगा, नवाब ने आदेश पारित कर दिया है। तो कुछ समय बाद डुप्ले जो है उसको भी एक बात पता चली, और वो ये बात थी कि मॉरिशस में एक फ्रांसीसी बस्ती हुआ करती थी। मॉरिशस में मैंने फ्रांसीसी बस्ती के बारे में आपको बताया, 1724 में ही, 21 में ही जो है उसको बना लिया गया था। और ये मॉरिशस जगह मैंने पहले आपको यहाँ पर दिखाई थी, मेडागास्कर के आगे दिखाई थी ना, याद आ रहे? तो ये जो मॉरिशस है, इस मॉरिशस में जो फ्रांसीसी बस्ती है, ये फ्रांसीसी बस्ती थी भाई, यहाँ पर फ्रांसीसी लोग। इस मॉरिशस की फ्रांसीसी बस्ती में लॉ बॉर्डुने या बॉर्डेने, ये यहां पर गवर्नर था। लॉ बॉर्डने जो है वो गवर्नर था और पैसे का बहुत लालची था ये। और जब डुप्ले को यह बात पता चली कि ये एक सशक्त या एक योग्य गवर्नर है, तो इसने लॉ बॉर्डने से सहायता मांगी और सहायता मांगने के लिए इसको एक लेटर लिख करके भेजा। ठीक है, तो लॉ बॉर्डने से सहायता किसने मांगी? डुप्ले ने सहायता मांगी, क्योंकि अब समय मिल गया है, आप अपने आप को तैयार कर सकते हैं। तो इसने सहायता मांगी और लॉ बॉर्डने जो है वो सहायता देने के लिए, डुप्ले की सहायता देने के लिए भारत का जो कोरोमंडल तट है उसकी ओर आगे बढ़ा। ठीक है, तो ये कोरोमंडल रीजन है, ये इधर वाला कोरोमंडल रीजन है भारत का। तो ये यहां से ऐसे इंडिया की ओर जा रहा है ऐसे। ठीक है, बात समझ में आ रही? कोरोमंडल तट को मैं थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देता हूं आपको। ये देखिए, ये अगर भारत है तो भारत का ये वाला जो इलाका है ये कोरोमंडल तट कहलाता है। समझ में आ गया? हाँ या नहीं? क्लियर है? तो ये जो व्यक्ति है ये इधर कहीं से, भाई आप देख सकते हैं ना लोकेशन जो मॉरिशस की है वो भारत से उस तरफ है, पश्चिम की तरफ। तो ये भारत है तो भारत से पश्चिम की तरफ यहां कहीं मॉरिशस से ये सहायता लेकर के ऐसे कोरोमंडल तट पे पहुंचेगा। कोरोमंडल तट पे क्यों पहुंचेगा उसका रीजन जरा देखिए। ये देखिए यहां पर, ये पौंडीचेरी, ये मद्रास, ये इसी जगह पर पड़ रहे हैं। समझ में आ रही बात? हर चीज क्लियर हो रही है, हाँ या नहीं? एक बार बताते चलिए। तो डुप्ले और मॉरिशस जो है, माफ कीजिएगा, डुप्ले और बॉर्डने जो है ये एक हो गए, मॉरिशस से इसको सहायता मिल गई। और इसी समय ब्रिटिशर्स का एक और दुर्भाग्य हुआ कि जो बॉर्नेट था, बॉर्नेट जो सहायता लेकर के आ रहा था उसकी जगह पर अब सहायता लेकर के पेटन नाम का एक गवर्नर था वो आ रहा था। ठीक है, यानी जो बॉर्नेट जो ब्रिटिश था, बॉर्नेट, बॉर्नेट की जगह पेटन जो है वो आ रहा था अब सैन्य सहायता लेकर के भारत की ओर ब्रिटिशर्स के लिए। याद आया? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? पहले बॉर्नेट आ रहा था।
इसी बॉर्नेट से बचने के लिए डुप्ले ने अनवरुद्दीन से कहलवा करके युद्ध रोक दिया था। अब उसे समय मिल गया था और डुप्ले जो है वो बोर्डने की सहायता ले रहा था। बोर्डने फ्रांसीसी है, थोड़ा बॉर्नेट और बोर्डने से कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। ये इससे सहायता ले रहा था और जिस समय ये इससे सहायता ले रहा था उस समय बॉर्डने बॉर्नेट को रिप्लेस जो है वो पेटन कर चुका था और पेटन उतना योग्य नहीं था जितना योग्य बॉर्नेट था। ये बात मालूम थी बोर्डेने को और इसीलिए बोर्डेने ने इस जो आने वाली सैन्य सहायता है इस पर हमला कर दिया और पेटन जो है वो भाग गया। कहां भाग गया? ये भाग गया श्रीलंका, ये भाग गया श्रीलंका, जिसे सीलोन कहा जाता था उस समय। और अब भारत में फ्रांसीसीज के लिए कोई बाधा नहीं रह गई, यानी कि फ्रांसीसी जो है वो पूरी तरीके से बाधा मुक्त हो गए। और ये बॉर्नेट जो है ये अपनी सहायता लेकर के ये कोरोमंडल तट पहुंच गया। क्लियर हो गई यहां तक बात, हाँ या नहीं? समझ में आया सारी बात? अब फ्रांस में अब जो है यहां पर आप देखेंगे ये जो सहायता देने के लिए आ रहे थे इसमें अब डुप्ले जो है वो मजबूत हो गए, ये आपने यहां पर पा लिया। अब क्योंकि ये सहायता यहां पर मिल गई है तो डुप्ले तो रुकने वाला नहीं है, डुप्ले रुकने वाला नहीं है, तो उसने फिर से प्लानिंग करी। मतलब बहुत ही कूटनीतिक चाल का प्रयोग जो है वो डुप्ले कर रहा है। उसने मद्रास को एक्वायर करने के लिए, मद्रास को देखिए यहां पर, ये मद्रास है, ये मद्रास, और मद्रास किसके पास है? ब्रिटिशर्स के पास है, मैंने बताया है पहले ही। पौंडीचेरी यहां पर डुप्ले, तो मद्रास को ये प्राप्त करना चाहता है, ठीक है। और मद्रास को प्राप्त करने के लिए इसने सितंबर सत्रह सौ छियालीस के आसपास जो है वो मद्रास की ओर सेना भेज दी। सत्रह सौ छियालीस सितंबर, कहां लिख दूं, यहां लिख दे रहा हूं अलग से, सितंबर 1746 में डुप्ले और जो इसका साथी था, मैंने आपको बुर्डेन जो बताया था, बुर्डेने, ये बुर्डाने, लॉ बुर्डाने, ठीक है, लॉ बुर्डाने, बुर्डेने, ये जो है इन दोनों की जो संयुक्त सेना है, इन संयुक्त सेनाओं ने मद्रास पर क्या कर दिया, हमला कर दिया। मद्रास जो कि अंग्रेजी व्यापारी केंद्र था उस पर हमला कर दिया और हमला करके इसे इस पर क्या कर लिया, अधिकार कर लिया। बहुत ही आसानी से ये पॉइंट्स आपको क्लियर हो रहे होंगे, इसमें कोई भी तकलीफ नहीं हो रही होगी, बस धैर्यपूर्वक सुनना, समझना और जानना है। तो इस तरीके से यहां पर अधिकार कर लिया गया। किसके द्वारा अधिकार कर लिया गया? फ्रांसीसीज के द्वारा ब्रिटिशर्स पर यह अधिकार कर लिया गया। अब जरा देखिए यहां पर कुछ चेंजेस हमको और देखने को मिले। चेंजेस ये देखने को मिले कि क्योंकि मद्रास पर ब्रिटिशर्स, क्योंकि मद्रास पर अंग्रेजों का जो अधिकार था वो समाप्त हो गया है ना, ये जो मद्रास है इस मद्रास पर ब्रिटिशर्स का जो है वो अधिकार समाप्त हो गया और ये अधिकार अब किसके पास आ गया, फ्रांसीसियों के पास आ गया। तो क्योंकि ये अब फ्रांसीसियों के अधिकार क्षेत्र में आ गया तो ब्रिटिशर्स जो है वो यहां पर क्या हो गए, थोड़े कमजोर पड़ गए।
अब इन पर अधिकार किया किसने है, जरा देखिए, डुप्ले ने और लॉ बर्डन ने। लॉ बर्डन और डुप्ले मद्रास को जीतने के बाद करना क्या चाहते थे? करना यह चाहते थे कि लॉ बर्डन जो है वो मद्रास पर अधिकार करके अंग्रेजों से, क्योंकि इस पर किसका शासन था? अंग्रेजों का शासन था, ये अंग्रेजों की कोठी है, अंग्रेजों से छीन लिया है, तो लॉ बॉर्डने जो है वो अंग्रेजों से फिरौती मांगना चाहता था, फिरौती। लेकिन डुप्ले जो है इस काम के खिलाफ था कि फिरौती नहीं चाहिए हमें, हमें इस पर अधिकार जो है वो बनाए रखना चाहिए, अधिकार, क्योंकि अगर हम इस पर अधिकार बनाए रखेंगे तो हमें बहुत सारे व्यापारिक और प्रशासनिक लाभ मिलेंगे। तो देखिए दोनों लोगों ने मिलकर के मद्रास जीता तो, लेकिन जीतने के बाद बोर्डने चाह रहा है कि हम फिरौती लें और पैसा लें और निकले यहां से, खत्म बात, हमें तो मॉरिशस वापस जाना है। लेकिन डुप्ले ये चाहता है कि यहां पर हमारा अधिकार बना रहे। दोनों के उसमें अंतर है। पर क्योंकि डुप्ले लॉ बर्डने की सहायता से ही जीता था, इसलिए चली जो है वो किसकी? लॉ बर्डने की। और लॉ बर्डने ने ब्रिटिशर्स से चार लाख पाउंड जो है वो फिरौती मांगी। कितनी? चार लाख पाउंड की फिरौती मांगी। और इस चार लाख पाउंड की फिरौती लेकर के लॉ बॉर्डने जो है वो वापस चला गया। वापस कहां चला गया? वहीं मॉरिशस। लेकिन मॉरिशस वापस जाने जब ये चला गया, लॉ बॉर्डने जब मॉरिशस वापस चला गया, तो डुप्ले ने क्या किया? डुप्ले ने मद्रास पर फिर से हमला कर दिया। ठीक है, डुप्ले ने मद्रास पर मद्रास पर पुनः हमला किया। अब आप कहेंगे सर पुनः हमला क्यों किया जब पहले ही इसके पास आ चुका था? तो मैंने अभी अभी बताया कि लॉ बर्डने ने चार लाख लिया था ब्रिटिशर्स से और ये अंग्रेजों को मद्रास दे दिया था, यानी अंग्रेजों के पास घूस देने के बाद ये मद्रास फिर से मिल गया था। और इसी मद्रास को जो कि पहले लॉ बर्डने की सहायता से डुप्ले हरा चुका था, पहले ही बहुत नुकसान हो चुका था, ये उससे उभर ही नहीं पाए थे और ऊपर से चार लाख रुपए जा ही चुके थे, तो ये कमजोर थे। इसी का फायदा उठा करके डुप्ले ने बोर्डने के जाने के बाद मद्रास पे फिर से हमला किया और हमला करके मद्रास को रीएक्वायर कर लिया। और इस बार जब रीएक्वायर किया तो इसमें रॉबर्ट क्लाइव को भी गिरफ्तार किया गया। रॉबर्ट क्लाइव ये क्लर्क बन करके आए थे जनाब, इनको भी जो है गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये एक बड़ी जो कह सकते हैं बात है वो आपको यहां पर देखने को मिल रही है। ये वो तरीका है जिससे मद्रास पर ब्रिटिशर्स के ऊपर फ्रांसीसियों का जो है वो अधिकार हो गया। ठीक है, तमाम सारे लोग जो है ये बंदी बना लिए गए। तो ये पॉइंट आपको यहां तक क्लियर हो गया होगा मेरे ख्याल से, यहां तक किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आई होगी। लेकिन अब हमें आगे बढ़ना है अड्यार के युद्ध की तरफ। ये क्या है ये अड्यार का युद्ध? अड्यार का युद्ध मतलब कह सकते हैं कि इसमें ब्रिटिशर्स का कोई योगदान नहीं है, लेकिन अड्यार के युद्ध की इंपॉर्टेंस है। इंपॉर्टेंस क्यों है?
जरा फिर से थोड़ा सा प्लेबैक करते हैं तो आपको समझ में आएगा कि ये युद्ध क्यों जनरेट हो रहा है। जरा यहां पर ध्यान दीजिए, यहां पर क्या हुआ है कि अनवरुद्दीन ने फरमान दिया है कि हमारे क्षेत्र में युद्ध नहीं होगा, और अभी आपने देखा कि आगे चल करके आप देख रहे हैं कि यहां पर यह युद्ध हुआ, ये युद्ध हुआ इन दोनों की सहायता से, इसमें मद्रास हार गए ब्रिटिशर्स। तो क्या यहां पर वो फरमान काम नहीं कर रहा था? कर रहा था, लेकिन क्योंकि डुप्ले ने इस फरमान के विरुद्ध फिर से एक बार अनवरुद्दीन से संधि या शर्त की कि सर वो युद्ध हो जाने दीजिए, आप स्थिर रहिए, आप उदासीन रहिए, वो हमारा और ब्रिटेन का इंटरनल मैटर है, आप परेशान ना होइए, और मैं वादा करता हूं कि ब्रिटिशर्स से जब मैं मद्रास जीत लूंगा तो ये मद्रास आपको सौंप दूंगा। तो इस युद्ध में अंततः लाभ आप ही का है, क्योंकि ये आपसे बहुत ज्यादा मात्रा में आ, मतलब आपको व्यापारिक लाभ नहीं देते हैं। तो अनवरुद्दीन जो है वो डुप्ले की बात में आ गया था और ये युद्ध होने दिया। अब क्योंकि युद्ध समाप्त हो चुका था, उसके बाद मद्रास पर फाइनली डुप्ले ने अधिकार कर लिया था, तो शर्त के मुताबिक ये डुप्ले को ये मद्रास अनवरुद्दीन को वापस करना था। लेकिन जब ये मद्रास डुप्ले के पास आ गया तो अनवरुद्दीन को वापस करने की बजाय वो अपने वायदे से मुकर गया, यानी डुप्ले ने मद्रास को अनवरुद्दीन को देने से मना कर दिया। और गुस्साए हुए नवाब ने अपने बेटे को कह करके, महफूज खान इसका बेटा है अनवरुद्दीन का, अनवरुद्दीन जो वहां का शासक है कर्नाटक का, इसका बेटा है महफूज खान। इस महफूज खान को भेजा गया और एक बहुत ही बड़ी सैन्य सहायता लेकर के ये डुप्ले से लड़ने पहुंचा। और डुप्ले से लड़ने के लिए ये सेंट थोमो के पास में, सेंट थोमो के पास में आगे बढ़ा, या थोमे, जो सेंट थोमे मैंने आपको बताया था शुरुआत में, सेंट थोमे, वहां पर ये दोनों की लड़ाई होती है। महफूज खान और फ्रांसीसी जो हैं ये यहां पर लड़ते हैं, लेकिन फ्रांसीसी अपनी छोटी सेना होने के बावजूद भी महफूज खान की बड़ी सेना को हरा देते हैं, यानी महफूज खान जो है वो अपनी सेना को महफूज नहीं रख पाता है और वो हार जाता है। और इस हार से ये तय हो जाता है कि जो ये ये मद्रास है इस पर ब्रिटिशर्स का कब्जा नहीं रहेगा और फ्रांसीसी इस कब्जे पर रहेंगे। ये वाला जो कांड हुआ, इस कांड से डुप्ले का जो नाम है वो बहुत तेजी से न सिर्फ भारत में बल्कि ब्रिटेन में भी और मतलब यूरोप में भी बहुत फैल गया कि अरे यार उसने ब्रिटिशर्स को भी हरा दिया है, उसने इतनी बड़ी नवाब की सेना को भी हरा दिया है, बड़ी ही चालाकी से लगातार युद्ध करने में वो जीत हासिल कर रहा है। तो डुप्ले की ख्याति बहुत बढ़ गई और इसी ख्याति का लाभ उठा करके ये जो डुप्ले महोदय हैं, ये मैंने आपको यहां पर दिखाया था, जरा देखिए, ये जो डुप्ले महोदय हैं जब मद्रास के ऊपर जीत लेते हैं तो अब चलते हैं ये पौंडीचे पौंडीचेरी से भी थोड़ा सा दक्षिण में, यहाँ पर ये पौंडीचेरी जो है इसके ऊपर अंग्रेजों की बस्ती, पौंडीचेरी से नीचे भी अंग्रेजों की बस्ती थी, और यहां पर था Saint George Fort, Saint David Fort, Saint David Fort जो है वो यहां पर था। और ये जो सेंट डेविड फोर्ट है, अब इस डेविड फोर्ट के ऊपर डुप्ले ने नजर गड़ा दी। भाई पहले मद्रास जीत लिया है और अब जीता हुआ है, अनवरुद्दीन के बेटे को भी हराया है, सेना है, पैसा है, सब कुछ है, और अब वो इसी अति उत्साह में डेविड फोर्ट के ऊपर भी हमला कर देता है। तो बात समझ में आ रही है, ये डेविड फोर्ट के ऊपर भी हमला करता है, सेंट डेविड फोर्ट के ऊपर भी इसने क्या कर दिया, हमला कर दिया। इस सेंट डेविड फोर्ट के ऊपर हमला करने से ब्रिटिशर्स उसे भी नहीं बचा पाए और उसके ऊपर भी अधिकार करने के को लेकर के तकरीबन डेढ़ साल तक इस डुप्ले ने प्रयास किया। यानी इस जो सेंट डेविड फोर्ट है, जो सेंट डेविड फोर्ट है, इस सेंट डेविड फोर्ट पर डुप्ले ने क्या कर दिया, डुप्ले ने अधिकार के लिए अधिकार के लिए आक्रमण किया और कई बार आपको यह आक्रमण करना पड़ा। तकरीबन डेढ़ साल जो है आपको, डेढ़ साल जो है इसमें इन्वेस्ट करने पड़े, लेकिन फाइनली ब्रिटिशर्स से इस सेंट डेविड फोर्ट को पाने में डुप्ले सफल नहीं हुआ, लेकिन परेशान बहुत किया, परेशान बहुत किया, सफल नहीं हुआ। और इस दौरान अंग्रेज भी, इस दौरान अंग्रेज भी क्या कर रहे हैं, अंग्रेज जो हैं वो पौंडीचेरी पर हमला कर रहे हैं, पौंडीचेरी पर, लेकिन अंग्रेज भी पौंडीचेरी को पा नहीं पा रहे हैं। तो जरा देखिए, फ्रांसीसी ब्रिटेन के ब्रिटिशर्स के जो व्यापारिक कोठी है उसके ऊपर हमला कर रहे हैं और अंग्रेज जो है वो फ्रांसीसी की व्यापारिक कोठी के ऊपर हमला करके उसे पाना चाह रहे हैं, लेकिन दोनों में से कोई सफल नहीं हो रहा है। लेकिन अंततः जो पलड़ा है वो आपको किसका भारी दिखेगा, वो फ्रांसीसी को ही दिखेगा, क्योंकि आपने मद्रास को एक्वायर कर, कर लिया है। अब ये झगड़े होते रहे और उधर मैंने बताया था ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया को लेकर के उत्तराधिकार का उधर युद्ध चल ही रहा था, तो दोनों के जो प्रशासनिक जो मुद्दे हैं वो उसी तरीके से बने हुए थे। लेकिन यहां पर एक चेंज हुआ 1748 के आसपास करीब एक्स लॉ शैपल की या ए लॉ शैपल की संधि हुई।
तो ये हमले जो मैंने आपको बताए, जो ये आपस में हो रहे हैं, न सेंट डेविड फोर्ट पर ब्रिटिशर्स के इस सेंट डेविड फोर्ट पर न फ्रांसीसी कब्जा कर पाए, न पौंडीचेरी पर अंग्रेजों का कब्जा हो पाया, लेकिन युद्ध अनवरत चलता रहा। ये भारत में युद्ध जो है वो रुका है, तब रुका है जब यूरोप में इन दोनों देशों के बीच एक्स लॉ शैपल की संधि हुई है और इस एक्स लॉ शैपल की संधि के परिणाम स्वरूप यह फरमान जारी किया गया कि जहां जहां फ्रांसीसी और ब्रिटिशर्स उपनिवेश हैं वो अपने अपने देश, जहां जहां भी उपनिवेश उन्होंने फैलाए हैं वहां पर भी युद्ध बंद करेंगे और एक दूसरे के विजित प्रदेशों को वापस करेंगे और जिन जिन जगहों पर, जिन जिन देशों में उनके उपनिवेश स्थापित है वहां के स्थानीय युद्धों में या प्रशासकों में इंटरफियर नहीं करेंगे। इस तरीके के एक्स लॉ सेपल की संधि हुई और इसी संधि के प्रभाव से ही अंग्रेजों को अपना मद्रास वापस मिल पाया और इसी एक्स लॉ सेपल की संधि से फ्रांसीसियों को उत्तरी अमेरिका के लुइसबर्ग, जो अमेरिका उत्तरी अमेरिका का पार्ट था, वहां पर उन्हें फिर से जगह मिल पाई। तो हमें लुइसबर्ग से मतलब नहीं है, मतलब था हमें मद्रास से, जो अंग्रेज हार गए थे, ये अंग्रेजों को मद्रास वापस एक्स लॉ सेपल की संधि से मिला। कंक्लूजन, इस युद्ध का कंक्लूजन क्या है? ये प्रथम कर्नाटक युद्ध था। इस प्रथम कर्नाटक युद्ध में क्या हुआ? क्या कर्नाटक का जो अनवरुद्दीन था उसका साम्राज्य खत्म हुआ? बेटा हार जरूर गया लेकिन साम्राज्य तो खत्म नहीं हुआ। क्या फ्रांसीसियों ने, क्या फ्रांसीसी जो हैं उन्होंने अंग्रेजों के मद्रास को फाइनली प्राप्त किया? तो शुरुआत में प्राप्त किया लेकिन संधि के द्वारा इन्हें वापस करना पड़ा, तो मद्रास एज इट इज अंग्रेजों के पास रह गया। क्या अंग्रेजों ने, क्या अंग्रेजों ने फ्रांसीसी जो बस्तियां थीं, जैसे कि आपने पौंडीचेरी की बात करी, उसको पा लिया? आप कहेंगे नहीं। तो ये जो ये युद्ध हुआ, इस युद्ध का परिणाम क्या हुआ? सब कुछ वैसा का वैसा ही रह गया, बस केवल युद्ध हुआ और अंततः जैसी स्थितियां पहले थीं वैसी ही स्थितियां, स्थितियों पर यह प्रथम युद्ध समाप्त हो गया। और इन्हीं परिस्थितियों ने द्वितीय कर्नाटक युद्ध का बीज भी बोया, क्योंकि ब्रिटिशर्स को फ्रांसीसियों से मद्रास लॉ सेपल की संधि से प्राप्त हुआ था, युद्ध करके वो जीत करके छीन करके वापस नहीं हासिल कर पाए थे, और ये ब्रिटिशर्स हैं तो इन्होंने युद्ध करके क्योंकि मद्रास को नहीं पाया था तो एक मलाल रह गया कि ऐसा लगता है कि मद्रास को फ्रांसीसियों ने हमें भीख में दे दिया, केवल बात मानते हुए। और फ्रांसीसीज को भी इस बात का मलाल था कि अच्छा खासा जीता हुआ प्रांत हमें संधि के कारण देना पड़ गया बगैर युद्ध के।
यही बीज, क्योंकि युद्ध शांत तो हो गया है, लेकिन यही बीज आगे अगले कर्नाटक वॉर को भी मार्ग प्रशस्त करेगा। और ये अनवरुद्दीन भी, जिसे फ्रांसीसियों ने भरोसा दिया था और फिर बाद में तोड़ दिया था कि हम मद्रास लेंगे तो तुमको देंगे, तो अनवरुद्दीन भी फ्रांसीसियों के खिलाफ उठ खड़े होने की प्लानिंग करेगा। तो आप देखेंगे कि प्रथम कर्नाटक युद्ध का कोई डायरेक्ट मीनिंग नहीं निकला, लेकिन इसने बहुत सारी स्थितियां क्लियर कर दी कि आगे अभी युद्ध होगा। पहली चीज। दूसरी चीज, ब्रिटिशर्स और फ्रांसीसीज को इससे क्या सीखने को मिला? इन्हें तो कुछ नहीं सीखने को मिलने वाला था, क्योंकि आपसी लड़ाई झगड़े से फुर्सत पा लेते पहले तो। लेकिन इन्हें, क्योंकि ये साम्राज्यवादी विस्तार और नीति के अकॉर्डिंग यहां पर आ चुके थे और उसको फॉलो करना शुरू कर दिया था, इसलिए इन्हें सीखने को मिला। इन्हें सीखने को यह मिला कि भारत में, क्योंकि चांद, क्योंकि आपने देखा कि अनवरुद्दीन के बेटे को हराया, तो दोनों को यह पता चला कि ये नवाब ढपोंग हैं, मतलब इनको आराम से हराया जा सकता है। और इस चीज को पता करने के पश्चात इन दोनों ने तेजी से साम्राज्यवादी नीति पर काम करना शुरू किया और जब मौका मिला एक्स लॉ शैपल की संधि को ब्रेक किया और फिर से युद्धों में लीन हो गए। और इस युद्ध में लीन होने के साथ साथ तत्कालीन क्षेत्रीय जो भी आ, जो आ, कह सकते हैं कि प्रशासक थे, उनके राजनीतिक मामलों में हस्तक्षेप करने से ये चूके नहीं। इसका परिणाम अंततः ये होगा कि अंग्रेज हैदराबाद कर्नाटक वाला जो प्रांत है उस पर न सिर्फ कब्जा करेंगे बल्कि बंगाल पर भी अपना कब्जा साबित करेंगे। और यह सब होगा द्वितीय कर्नाटक वॉर के दौरान। तो चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे द्वितीय कर्नाटक युद्ध की तरफ। लेकिन इस कर्नाटक द्वितीय जो कर्नाटक युद्ध है, इसको द्वितीय जो सेकंड कर्नाटक वॉर है, इसको हम लोग सेकंड या अगले एपिसोड में पढ़ेंगे, इसका सेकंड पार्ट जो है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को प्रथम कर्नाटक वॉर के बारे में सब कुछ अच्छे समझ में आया होगा। और अब कैसे द्वितीय कर्नाटक युद्ध की स्थितियां बनेंगी, कैसे फ्रांसीसीज को ब्रिटिशर्स हराएंगे, कैसे कर्नाटक और हैदराबाद की आंतरिक युद्धों का लाभ उठा करके ब्रिटिशर्स और फ्रांसीसीज आपस में लड़ेंगे, कैसे जो है ब्रिटेन इन सब जगहों पर जीत हासिल करते हुए फाइनली 1760 में वॉन्डीवॉश का युद्ध करेगा और उस वॉन्डीवॉश के युद्ध में फ्रांसीसियों का सफाया करेगा। इन तमाम सारे मुद्दों को हम अगले एपिसोड में आपके समक्ष रखेंगे और आशा करेंगे कि यहां तक की चीजों को रिपीट करके, रिवाइज करके आप हमारे साथ आएंगे। और ये भी उम्मीद करेंगे कि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को लाइक शेयर कर लिया होगा और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा।
नहीं किया है तो सेशन खत्म हो रहा है, आप इसे सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दूसरे दोस्तों को भी बताएं। इस लेक्चर का पीडीएफ आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं virad dubey जीरो वन इस टेलीग्राम पर जुड़ करके। साथ ही साथ आप हमसे अपने विचार शेयर कर सकते हैं virad dubey जीरो वन इसी इंस्टाग्राम पर। आपके विचार, उनका स्वागत रहेगा। जो भी डिस्कशन होगा आप सोशली हमसे जुड़ करके वहां पर बातचीत कर सकते हैं। आज के इस सेशन में फिलहाल इतना ही। मुलाकात करेंगे मुलाकात करेंगे अगले सत्र में। तब तक के लिए सभी लोगों को नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।